Everyone, the conceptual IAS आप सभी का स्वागत करते हैं और इसमें हम हिस्ट्री ऑफ एंशिएंट इंडिया का पार्ट कवर करेंगे। एंड ये सेशन किसके लिए इम्पोर्टेंट होगा? ये सेशन इम्पोर्टेंट होगा mainly for state examination, for example BPSC, UPPSC and somewhat UPSC. But UPSC के लिए हमारे अलग से एनसीईआरटी बेस्ड सेशन चल रहे हैं, उसमें हम लोगों ने एंशिएंट कवर कर लिया है और एनसीईआरटी क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्व तक के वो हमने वो पार्ट वहाँ पे कवर कर लिया है। इसके अलावा MPPSC, RAS एंड बाकी सभी सीजीपीएससी, जेपीएससी, इस सभी एग्जाम के लिए ये सेशन अपने आप में इंपॉर्टेंट होगा। तो आने वाले एग्जामों को देखते हुए हम मेनली फोकस कर रहे हैं एंशिएंट इंडिया में। चलिए शुरुआत करेंगे बिल्कुल बिल्कुल बैकग्राउंड से, बिल्कुल बैकग्राउंड से। अगर आपने कभी भी इतिहास नहीं पढ़ा तो भी आपको सब चीज़ें समझ में आएंगी। मीडियम से बहुत परेशान नहीं होंगे, हम लोग बाइलिंगुअल मीडियम रखेंगे सो that कि इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम के बच्चे इसका लाभ उठा सकें, है ना। बाकी कमेंट सेक्शन में आप मुझे अपनी राय दे सकते हैं कि आप इस सेशन में क्या चेंजेस चाहते हैं, ठीक है। तो इतिहास का वो पीरियड जिसमें कोई रिटन एविडेंस नहीं है, कोई रिटन एविडेंस नहीं है, उसे कहते हैं प्री हिस्टोरिक पीरियड। तो इसकी विशेषता क्या थी? इसमें जो एविडेंस अवेलेबल हैं वो आर्कियोलॉजिकल नेचर के हैं, मतलब पत्थरों से बने हुए, स्टोन एज सिविलाइजेशन, इसीलिए उसको बोलते हैं। अब ये कंटिन्यू रहता है, कंटिन्यू रहता है और धीरे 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 रिटन एविडेंस आते हैं, ठीक, यानी कि वो एविडेंस आते हैं जो लिखित हैं लेकिन उनको डेसिफर नहीं किया जा सकता, मतलब पढ़ा नहीं जा सकता, अनडेसिफर्ड हैं, ठीक है। तो उसको प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड कहते हैं, प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड। और इसका एग्जाम्पल है Indus valley civilization and copper age culture. दो, पहला, दूसरा। अब मान लो UPPSC या BPSC या कोई भी पब्लिक सर्विस कमीशन किसी भी स्टेट का कोई किसी एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि proto historic period was deciphered by the lack of evidence based on written nature, तो ये स्टेटमेंट गलत होगा। या ये कहा जाए कि प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में लेखन शैली का विकास नहीं हुआ था, तो ये गलत है। क्यों? लेखन शैली थी, ये सही है, लेकिन हम उसे पढ़ नहीं पाए हैं, अनडेसिफर्ड है। नाउ इसमें भी जो डिपेंडेंस थी वो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस पर ही थी। फाइन, किसमें? प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड में। अब ये कंटिन्यू रहता है। देन आता है हिस्टोरिकल पीरियड या हिस्टोरिक पीरियड। इसकी जो सबसे बड़ी, सबसे बड़ी अचीवमेंट थी वो ये कि इनके जो एविडेंस थे वो रीडेबल थे, उनको पढ़ा जा सकता है और इसकी पर्याप्त मात्रा में क्वांटिटी अवेलेबल है। ठीक है, हाँ, लेकिन साथ में ये देखना होगा कि अभी भी आर्कियोलॉजिकल एविडेंस प्रेजेंट है, बिकॉज उनको कोई हटा तो सकता नहीं, वो तो रहेंगे ही, है ना। और ये समय शुरू होता है अप्रॉक्सीमेटली सिक्स्थ सेंचुरी बीसी से। ठीक, सिक्स्थ सेंचुरी बीसी से ये टाइम शुरू होता है। कुछ और बातें नाउ, अब हम स्टोन एज पीरियड की कुछ बात कर लेते हैं। ठीक, पत्थर यानी कि पाषाण काल इसे हिंदी में बोलते हैं, पाषाण काल। ठीक, तो अब पैलियोलिथिक मतलब पूरा पाषाण काल, ये स्टोन एज में है। ठीक है, लिथ मीन्स होता है स्टोन, पैलियो मतलब होता है पुराना, तो पूरा पाषाण काल। ठीक है, पैलियोलिथिक। मेसोलिथिक मध्य पाषाण काल, नियोलिथिक नव पाषाण काल, इस तरह से। पाषाण मीन्स पत्थर। अब पैलियोलिथिक पीरियड में क्या-क्या बातें हैं जो आपको याद रखना चाहिए विकल्पों में सही और गलत विकल्प का चयन करने के लिए, कि पैलियोलिथिक पीरियड में, ठीक, शिकार किया जाता था, हंटिंग और फूड गैदरिंग की जाती थी, मतलब जंगलों से खाने पीने की चीज़ें इकट्ठा कर लेना और शिकार को मारकर खाना, और जानवरों को पालना यानी कि एलिमन, एनिमल हस्बेंड्री का अभाव था, ये वो नहीं जानते थे। एग्रीकल्चर का अभाव था, वो नहीं जानते थे। आग का अभाव था, ये ध्यान रखना, वो फायर के बारे में भी अवेयर नहीं थे। ठीक, और जो ये पीरियड है ना, ये हैंड एक्स यानी कि हाथ से यूज की जाने वाली कुल्हाड़ी इस पीरियड में पाई गई। ठीक, और कहाँ पाई गई? तो अठारह सौ तिरसठ, एटीन सिक्सटी थ्री में मद्रास, जिसको पल्लवरम, पल्लवरम मद्रास में ये पाई गई। और इसे किसने प्राप्त किया था? तो रॉबर्ट ब्रूस फुट ने। रॉबर्ट ब्रूस फुट जो कि अपने आप में एंशिएंट इंडिया और ANCIENT HISTORY में अपनी खोजों के लिए जाने जाते हैं। मेसोलिथिक पीरियड किस बात में अलग है कि इस समय ये समाज हंटर्स का और गैदरर्स का था। ठीक, और इसके एविडेंस क्या है? इसमें एनिमल हस्बेंड्री है। कहाँ पर? आदमगढ़ एमपी, बागौर राजस्थान में इसके प्रमाण मिले हैं। और हड्डियों से बने हुए जो टूल्स हैं वो कहाँ पे मिले हैं? सराय नहर राय में और महदहा में। सराय नहर राय में और महदहा में हड्डियों के इम्प्लांट्स मिले हैं, हड्डियों के टूल्स मिले हैं। टूल्स मीन्स उपकरण, एनिमल हस्बेंड्री मीन्स पशुपालन।
तो हड्डियों के उपकरण कहाँ मिले हैं? यूपी सराय, नाहर राय और महदहा। इतनी बातें आपने समझ ली। कुछ और हम बात करेंगे, जैसे ये तो वो पैलियोलिथिक और मेसोलिथिक, लेकिन अगर हम पैलियोलिथिक में इसमें अगर हम मान लो कुछ और चीज़ें समझना चाहें तो हमको क्या ध्यान देना पड़ेगा। पैलियोलिथिक में यानी कि पाषाण काल, पैलियोलिथिक मीन्स पाषाण काल, इसको लोअर, मिडल और अपर यानी कि पूरा पाषाण काल, इसके तीन पार्ट हैं, मतलब कि लोअर, मध्य और अपर। तो सॉरी, पूरा यहाँ पे लिखने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। इसके तीन पार्ट हैं, ऐसे समझेंगे। पैलियोलिथिक यानी कि पूरा पाषाण काल के तीन हैं। लोअर जिसमें इसे कोर टूल्स के आधार पर बांटे गए हैं, पहले ये पता होना चाहिए, जिसमें हैंड एक्स, क्लीवर और चॉपर, ये तीन उपकरण यूज होते थे। और मिडल में क्वार्टजाइट पत्थर के प्लैंक टूल्स होते थे, ये थोड़ा छोटे होते थे, छोटे स्मॉल आकार के होते थे। और अपर पैलियोलिथिक में ब्यूरिन एंड स्क्रैपर होते थे, तो इसमें बहुत छोटे छोटे फिंगर या फिंगर से थोड़े बड़े, उतने पतले और एकदम शार्प पत्थर के टूल्स होते थे, ठीक है, अपर पैलियोलिथिक। ठीक है। लोअर पैलियोलिथिक निम्न पूरा पाषाण, निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल और उत्तर पूरा पाषाण काल। इसको इस तरह से आप क्लासीफाई कर सकते हैं जो लोग हिंदी मीडियम है, otherwise lower, middle and paleo upper आप इस तरह से इसे याद रखेंगे, ठीक है। Now Mesolithic हम समझ चुके हैं, कुछ बातें और देखें जोड़ेंगे नियोलिथिक के बारे में। नियोलिथिक मीन्स नया, तो नियोलिथिक नव पाषाण काल, और फर्स्ट टाइम यहाँ पे अनाज का उत्पादन शुरू हो गया। फर्स्ट टाइम इसने फायर का यूज़ किया। ये पॉइंट आपको याद रखना चाहिए, क्यों? ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आग का और अनाज का सबसे पहली बार एविडेंस कब मिला? नियोलिथिक पीरियड में, ये फर्स्ट टाइम है, ठीक। साइट एक एक देख लेते हैं। लाहुरा देव यूपी में ओल्डेस्ट एविडेंस ऑफ राइस है। मेहरगढ़ पाकिस्तान में बार्ले एंड व्हीट के सबसे पुराने एविडेंस हैं। और एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री इसका एक साथ जो सबसे पुराना उदाहरण मिलता है वो गुफकराल में मिलता है, ठीक है, इंडिया में है। इनकी कुछ साइट्स हैं जैसे बुर्ज होम, तो यहाँ पे क्या पाया गया? ह्यूमन स्केलेटन और डॉग की स्केलेटन, ठीक, और पिट ड्वेलिंग। ये फैक्ट याद रखना। सबसे पहला एनिमल जो डोमेस्टिकेट किया गया है वो है डॉग, ठीक, क्लास सिक्स के एनसीईआरटी में मिल जाएगा आपको ये। इसके अलावा एस यानी कि राख के ढेर कहाँ मिले? संगन कुल्लू में, पिकली हाल में, उतनूर में, ठीक है, इन तीनों स्थानों पर। कुछ और देखते हैं।
अब एग्जाम के लिए जो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उनको हम ज़रा नोट करेंगे। दमदमा, दमदमा में थ्री, तीन ह्यूमन स्केलेटन एक ही ग्रेव में पाए गए। इससे पता चलता है कि एक साथ एक से अधिक शरीरों को दफनाए जाने की प्रथा थी। ठीक है, इसका प्रमाण कहाँ पे मिलता है? दमदमा में। आदमगढ़, आदमगढ़ तो last phase of Mesolithic period है और यहाँ पे एनिमल हस्बेंड्री के एविडेंस हल्के हल्के मिलने शुरू हो गए थे। ठीक है, तो अगर ये कहा जाए कि मीसोलिथिक पीरियड में एनिमल हस्बेंड्री की शुरुआत हुई तो यस, ये फैक्ट काम का है। अच्छा, मेहरगढ़ किस लिए हम, हम लोग याद रखते हैं? तो ओल्डेस्ट एविडेंस है सेटल्ड लाइफ की। सेटल्ड लाइफ का मतलब होता है कि घर बनाकर रहना, एक स्थान पर टिक कर रहना। मेहरगढ़, तो इसमें इंडस वैली सिविलाइजेशन यहाँ पे रिमेन्स पाए गए हैं, stone age to Indus valley civilization, यानी कि पत्थर के जीवन पाषाण काल से लेकर इंडस वैली सिविलाइजेशन तक के प्रूफ कहाँ पे मिलता है? मेहरगढ़ में। इस बात को भी आप याद रखना, ये दोनों फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो याद रखेंगे क्या कि oldest evidence of settled life Mehrgarh से मिले हैं और स्टोन एज से लेकर यानी कि पाषाण काल से लेकर इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी कि हड़प्पा सभ्यता तक के प्रमाण मिले हैं मेहरगढ़ से। और दमदमा में, दमदमा में एक ही ग्रेव, एक ही कब्र के अंदर तीन शरीर मिले हैं, तीन शरीर होने के प्रूफ मिले हैं। और हथनौरा किस लिए जाना जाता है? First evidence of human Narmadapur या होशंगाबाद में फर्स्ट एविडेंस ऑफ ह्यूमन की ह्यूमन कहाँ पे पहली बार सबसे पहले एविडेंस के तौर पर देखा गया तो वो है हथनौरा। ये होशंगाबाद मध्य प्रदेश में है और नर्मदापुर के नाम से भी इस जगह को जानते हैं, नर्मदा बेसिन पर आता है इसलिए। भीमबेटका, तो भीमबेटका में प्री हिस्टेरिक पेंटिंग केव्स हैं, ये मैंने अपनी आंख से देखा है और ये बताता है कि हमारे अर्ली पूर्वज असल में कैसे थे। मैं हमेशा जो है धार्मिक ग्रंथों से काफ़ी प्रभावित रहा हूँ पहले, <clears throat> लेकिन जब इतिहास पढ़ा तो पता चला नहीं नहीं, जो फीलिंग, जो फीलिंग धर्म पुराणों को पढ़ने के बाद नहीं आती, वो फीलिंग इन स्थानों को देख के आती है कि अच्छा हमारे असली पूर्वज ऐसे थे, ये सत्य है। ठीक है, और ये फीलिंग आपको लेना है तो आप एक बात समझिए, न मंदिर जाइए, न मस्जिद जाइए, न गुरुद्वारा जाइए, न मदिरालय जाइए, न कोई आलय जाइए, है ना। आप अगर कहीं जाइए तो भीमबेटका जाइए और देख के आइए कि आपके पूर्वज कैसे रहते थे। पूरी धरती में इससे पुराना और इससे जीवंत उदाहरण आपको कहीं नहीं मिलेगा अपने पूर्वजों को समझने के लिए, खासतौर से पेंटिंग के माध्यम से।
ठीक है। अच्छा, ये पैटरसन और डी टेरा हम लोग इनको इसलिए याद रखते हैं कि इन्होंने बुर-, बुर्ज होम जो कश्मीर में, आ, जहाँ पे एक पिट ड्वेलिंग का उदाहरण मिला है, उसकी खोज इन्होंने की थी। कि किसने? डी टेरा ने और पैटरसन ने। ठीक। First evidence of skeleton in India कौन कब पाया गया? तो मेसोलिथिक पीरियड में। कब पाया गया? मेसोलिथिक पीरियड में। आइए कुछ और बात करते हैं, पहले इधर का और निपटा लेते हैं। हाँ, statue of bone made mother goddess, bone made mother goddess का जो स्टैचू है वो कहाँ पे मिला? तो ये फैक्ट याद रखो, बेलन वैली में। ठीक है, बेलन वैली में। और कौन सा जगह है? तो लोहांदा नाला रीजन, बेलन वैली में। काफ़ी काफ़ी सीरियस फैक्ट दिए हैं मैं इस इसमें। नॉर्मली लूसेंट में या और भी जो मार्केट में किताबें आती हैं उसमें इसमें इतने सीरियस और इन डेप्थ फैक्ट नहीं मिलते हैं। I will say कि UPSC वाले भी इस तरह से इसको नहीं पढ़ते होंगे। So if you are also preparing for UPSC, आप लोग ध्यान देना कि UPSC के लिए भी इससे अच्छी, इससे अच्छा ANCIENT HISTORY शायद ही कहीं मिले। ठीक, कुछ और बातें देखते हैं। National museum of human kind, अच्छा ऊपर एक और पॉइंट है। ठीक, मेगालिथ मॉन्यूमेंट्स, ये जो मेगालिथ मॉन्यूमेंट्स हैं, यानी कि, अ, मेगालिथ क्या होते थे? किसी गड्ढे में जिसमें कि मानव को दफनाया गया हो, उसके चारों तरफ बड़े-बड़े स्टोन स्लैब्स रख दिए जाएं और उसको कवर करने के लिए एक बड़ी सी स्लैब से उसको एक, एक छत के रूप में, एक रूफ के रूप में उसमें आकार दे दिया जाए, तो उसे मेगालिथ ब्यूरियल्स कहते हैं। ठीक है, तो ये ब्यूरियल पैलेस थे, ब्यूरियल प्लेसेस थे किसको? डेड को दफनाने के लिए, मरे हुए शरीर को दफनाने के लिए। अच्छा, national museum of, of human kind, national museum of human kind कहाँ पर है? तो भोपाल में है। और ओकर कलर पॉटरी OCP, ये नेम दिया गया हस्तिनापुर की पॉटरी को। ठीक है, यहाँ से हस्तिनापुर की पॉटरी का जो नेम दिया गया ओकर कलर, वहाँ से शुरू हुआ। चलिए, important archaeological facts related to India. In 1861 father of Indian archaeology, father of Indian archaeology Alexander Cunningham appointed as the first archaeological survey surveyor of India. Archaeological surveyor of India सबसे पहले कौन थे? अलेक्जेंडर कनिंघम, 1861 में उन्हें अपॉइंट किया गया था। ठीक है, 1863, अब देखो स्टोन एज सिविलाइजेशन पर रिसर्च शुरू हो गई थी इस समय, रिसर्च शुरू हो गई, स्टोन एज सिविलाइजेशन जो भारत में है उस पर अध्ययन शुरू हो गया। और इकहत्तर में, एटीन सिक्स, एटीन सेवेंटी वन में archaeological survey was formed as department. अब आर्कियोलॉजिकल सर्वे जो एक काम होता था उसको एक विभाग माना गया। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है, बाय द गवर्नमेंट। और 1901, 1901, At the time Lord Curzon था, कौन? गवर्नर जनरल, और इसने आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट को सेंट्रलाइज किया एंड इसको नेम दिया क्या? Archaeological survey of India. And, and ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ये हम लोग बार बार पढ़ते हैं ना, और मार्शल को इसका डायरेक्टर जनरल बनाया। तो John Marshall archaeological survey of India के पहले डायरेक्टर हैं। ठीक, बहुत काम का फैक्ट है। Mesolithic human also used hunt, used to hunt fish fill their stomach. अपना पेट भरने के लिए मछलियों का पालन मीसोलिथिक पीपल करते थे, ये भी काम का फैक्ट है। Typical tools of Mesolithic period were micro stone tools. जो मेसोलिथिक पीरियड के छोटे छोटे टूल्स थे वो माइक्रोलिथ थे, छोटे टूल्स थे, छोटे उपकरण थे, ये मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया। अब आते हैं हम हिस्ट्री के क्लासिफिकेशन में, ये पार्ट हम कर चुके हैं, ठीक है। और pre history, proto history and historic period. अब अब period is based on the basis of availability and unavailability of written evidence. मतलब ये जो क्लासिफिकेशन है ये लिखित इतिहास की उपलब्धता और गैर उपलब्धता के आधार पर बनाया गया है। ठीक, कुछ और फैक्ट काम की बात करते हैं। ये जो ब्लेड कल्चर कहा जाता है ना, Mesolithic, middle palaeolithic, middle, middle palaeolithic period में, इसमें बहुत बड़ी मात्रा में पत्थर के ब्लेड मिले थे और 14 ह्यूमन स्केलेटन पाए गए कहाँ पे? लंघनाज, गुजरात में। ठीक, 14 ह्यूमन स्केलेटन पाए गए थे लंघनाज, गुजरात में। And first information about Mesolithic period in India was obtained during 1867-68 के टाइम में भारत में मीसोलिथिक पीरियड के पहले एविडेंस मिले। In Indian subcontinent the time of rice obtained from Lahuradewa and this site is considered to be oldest agriculture, agricultural evidence, जो कि 9000 बीसी से 7000 बीसी के बीच का रहा होगा, ऐसा माना जाता है। और गेहूं, गेहूं इस कॉन्टिनेंट में 7000 बीसी की, 7000 बीसी के आसपास पाया गया, मतलब सबसे पुरानी फसल तो हो गई चावल। गेहूं की फसल मिली मेहरगढ़ में। After Lahuradewa second ancient Indian Neolithic site जिसमें राइस के एविडेंस मिले हैं तो कोलडिहवा, ठीक, इसमें राइस ब्रान के मतलब राइस की भूसी मिली है वहाँ पे, ठीक है। फर्स्ट एविडेंस ऑफ कॉर्न दुनिया में कहाँ मिला है तो मैक्सिको में। और गुफकराल का मतलब होता है पॉटर्स केव, ठीक है, पॉटर की केव। इंडियन सब कॉन्टिनेंट में लाहुरादेव इंडिया में है, मेहरगढ़ पाकिस्तान में है। लाहुरादेव में oldest evidence of rice and agri, oldest evidence of agriculture कह सकते हैं, जबकि मेहरगढ़ में ओल्डेस्ट एविडेंस ऑफ व्हीट कह सकते हैं। ये 9000 साल बीसी का है, ये 7000 साल बीसी का है, ये nine to seven thousand BC का है, ठीक है ना। And oldest evidence of agriculture was found in Lahuradewa and oldest evidence of rice, दोनों प्रश्नों का उत्तर है लहुरादेव।
चलो कालकोलिथिक पीरियड के बारे में बात करते हैं। मतलब इस समय जो यूज किया जाता था वो स्टोन के साथ साथ कॉपर का इस्तेमाल किया जाता था, इसीलिए इसको कॉपर के नाम से कालकोलिथिक साइट कहा जाता है। ठीक, आइए इसके बैकग्राउंड को ओपन करते हैं। तो इसमें मेजर काल कालकोलिथिक सेटलमेंट्स को देखेंगे, एक एक चीज़ करते हैं, पहले इधर आते हैं। तो साउथ ईस्ट राजस्थान में मेजर कालकोलिथिक साइट कौन सी हैं, एक एक को निपटाते चलते हैं, है ना, कि कालकोलिथिक साइट्स कौन कौन सी हैं, ताम्रपाषाणकालीन बस्तियां कौन कौन से हैं साउथ ईस्ट राजस्थान में। तो साउथ ईस्ट राजस्थान, अब देखो जैसे मान लो कि ये है राजस्थान का मैप, ठीक ऐसे, तो साउथ ईस्ट मतलब ये पार्ट, ठीक, ये कोटा बूंदी ये वाला एरिया, तो इसमें बानस कल्चर अपने आप में पॉपुलर था, ठीक, और ये नाम बानस वैली के आधार पर, बानस नदी वैली के आधार पर। और यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं वो है आहार, बागौर, बालाथल, ओजियाना, गिलुंद। ठीक, जो एंशिएंट नेम है आहार, वो अब तंबावती के नाम से जाना जाता है। ठीक, उस समय तंबावती के नाम से भी इसे जाना जाता था, तंबावती आहार को, जिसे हम अब आहार कहते हैं, उसे उल्टा मैंने बोला है ना, जिसे हम आहार कहते हैं वो उस समय तंबावती के नाम से जाना जाता था। इसके अलावा बालाथल में फोर्टिफाइड सेटलमेंट का प्रूफ मिला। फोर्टिफाइड सेटलमेंट का मतलब कि जहाँ पे लोग रहते थे उन्होंने अपने गांव या कस्बे या बस्ती के चारों तरफ बाउंड्री बना रखी थी। ये बहुत काम का फैक्ट है, याद रखना। कहाँ कहाँ पे? ओजियाना और बालाथल में। इन दोनों स्थानों को इसलिए आप याद रखेंगे कि यहाँ पे फोर्टिफाइड सेटलमेंट मिला। गिलुंद, अब गिलुंद में फोर्टिफाइड सेटलमेंट है या था ये कह सकते हैं, और कीचड़ के बने हुए बिल्डिंग, मड के बने हुए बिल्डिंग भी मिलते हैं। उसका उसका प्रमाण कहाँ पे मिलता है? गिलुंद में। और इसके अलावा पकी हुई ईंट का उदाहरण भी कहीं कहीं पर मिलता है गिलुंद में। तथा pieces of copper have been also found, copper के टुकड़े यहाँ पे मिले हैं। कितनी काम की जानकारी है। नाउ अभी हमने देखा राजस्थान में, अब हम आएंगे वेस्टर्न मध्य प्रदेश में। तो जैसे मान लो ये अपने आप में मध्य प्रदेश का मैप है, ठीक ऐसे ये मध्य प्रदेश का मैप है। तो ये बात करता है वेस्टर्न मध्य प्रदेश का, ठीक, मतलब इस पार्ट वाले मध्य प्रदेश का यहाँ पे बात कर रहा है। तो यहाँ पे देखो चार चीज़ों में हमको ध्यान देना है, मालवा, कायथा, एरन और नवदाटोली। ये चार प्रकार की कालकोलिथिक साइट्स या ताम्रपाषाणकालीन बस्तियों पर हम ध्यान देंगे। जो मालवा है, मालवा संस्कृति है, इसमें इसमें स्पिनिंग व्हील का प्रमाण मिलता है और स्पिंडल्स का, यानी कि इस समय पहिए का प्रयोग किया जाने लगा था स्पिनिंग के लिए, ठीक। दूसरा, फोर्टिफाइड कॉलोनीज कायथा में मिली हैं और चूड़ियों के उदाहरण मिले हैं। कितने? 28। देखो हम ये सब क्यों कर रहे हैं, ये बकवास नहीं है। एक बात याद रखना, आपको कभी लगता है ना कि आपके भविष्य के भविष्य में जब बच्चे पूछेंगे कि अच्छा ये कंप्यूटर चिप कब बनी होगी, ये पंखे कब बने होंगे, ये टीवी कब बनी होगी, ये फ्रिज कैसे बनी होगी, तो उनके अंदर जिज्ञासा होनी चाहिए कि नहीं, क्योंकि तुम वो पीढ़ी हो जिसने ये सारी चीज़ों को बनते हुए देखा। उसी तरह तुम्हारे पापा या पूर्व पापा या महापूर्व पापा जो भी कह लो, और महापूर्व मम्मियाँ मम्मी, ये लोगों ने किस तरह से जीवन जिया, किस तरह से उन्होंने घर बनाए, किस तरह से उन्होंने चूड़ियाँ बनाई, किस तरह से उन्होंने कपड़े बनाए, किस तरह से उन्होंने खाना पकाकर खाना सीखा, जानने की जिज्ञासा नहीं होती क्या? ऑफ कोर्स होनी चाहिए। So your ancestors are still relevant to be studied to understand how history has progressed. Eran, Eran में फोर्टिफाइड सेटलमेंट मिला। फोर्टिफाइड मतलब जैसे मान लो ये कोई गांव है तो इसके चारों तरफ बाउंड्री बना लेना, ठीक है, ऐसा। Evidence of Khargone district, H D Sankalia ने यहाँ पे स्क्वायर और सर्कुलर हाउसेस का पता लगाया। नवदा टोली की खोज एच डी संकालिया ने किया और इन्होंने स्क्वायर शेप में, स्क्वायर शेप में, सॉरी ये तो अच्छा नहीं बना, फिर से बनाते हैं, स्क्वायर शेप में ऐसे और सर्कुलर शेप में दोनों तरह के घरों की पहचान की है। किसने? एच डी संकालिया ने, खारगोन डिस्ट्रिक्ट में, ये मध्य प्रदेश की साइड से। अब कुछ और बात करेंगे। वेस्टर्न महाराष्ट्र, अब से तुम जानते हो ये महाराष्ट्र का मैप है ऐसा, ठीक, तो ये वेस्टर्न पार्ट है। तो यहाँ पर अहमदनगर और पुणे डिस्ट्रिक्ट, यानी कि नीचे आ जाओ थोड़ा, पुणे और अहमदनगर ये नीचे हैं, इन दो डिस्ट्रिक्ट पर हम फोकस करेंगे। अब देखो यहाँ पे जो कॉल्कोलिथिक साइट अहमदनगर में पाई गई उसे जोरवे कल्चर कहते हैं। काम का फैक्ट है ना, जोरवे कल्चर। और ये जोरवे, नेवासा और दाइमाबाद, इन तीन जगहों में जूट के एविडेंस मिले हैं और बिगेस्ट अमंग नोन 200 जोरवे साइट्स, ठीक। देखो जोरवे 200 जोरवे साइट्स दाइमाबाद में मिले हैं, ठीक, लेकिन उनमें जो बिगेस्ट है वो भी दाइमाबाद में मिला है। फाइन, सॉरी जोरवे के 200 साइट्स में जो सबसे बड़ा है वो दाइमाबाद में मिला है, है तो ये सारे के सारे जोरवे साइट्स हैं तीनों। फाइन, पुणे डिस्ट्रिक्ट में प्रकाशा, नासिक, इनामगांव, चंदोली और सोनगांव, ये अपने आप में पांच महत्वपूर्ण साइट्स हैं पुणे में जहाँ पे एविडेंस मिले हैं किन चीज़ों के, तो हाउस विथ फाइव रूम्स, पांच कमरों वाले घर, वाह क्या बात है, और फोर्टिफाइड सेटलमेंट यानी कि बाउंड्री के साथ सेटलमेंट, और मदर गॉडेस का स्टैचू है ना, काम का फैक्ट है, इसे पकड़ के चलो।
कुछ और बातें, अब हम ईस्टर्न इंडिया में आते हैं। तो पांडु राजर धीबी और महिषादल, पांडु राजर धीबी और महिषादल, महिषादल, ये दो साइट्स हैं ईस्टर्न इंडिया में जो अपने आप में कॉलकोलिथिक साइट्स हैं। अदर पैलेस में बिहार में चिरांत, सेन, सेनुवर, सोनपुर और तारादी। इसके अलावा ईस्टर्न यूपी में खैरादी और नरहन, ये बहुत काम के हैं। यूपी बिहार वालों ध्यान दो इस फैक्ट में, यहाँ से भी ये ताम्र पाषाणकालिक बस्ती में देखो बिहार वालों तुम पहले ध्यान दो, चिरुन, सेनुवर, सोनपुर और तारादी, तारादी ये चार साइटें याद रखो बिहार में ताम्र ताम्र पाषाणकालीन बस्तियां हैं। और यूपी वालों खैरादी और नरहन, ये ईस्टर्न यूपी के दो साइट्स हैं, इनको याद रखना, ठीक है। चलो और आगे बात करते हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन में कुछ कल्चरल चीज़ें और देखते हैं। सो इंट्रोडक्शन यहाँ पे हुआ three names which are used for Indus Valley civilization, Indus civilization, Indus Valley civilization, Harappan civilization. तीन नाम हम लोग यहाँ पे लेते हैं, वो इतना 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 सिग्निफिकेंट फैक्ट नहीं, जरा जो काम की चीज़ है उनको दिखाते हैं। तो सेटलमेंट ऑफ ईस्टवर्ड पिगॉट कहाँ पर? हड़प्पा मोहनजोदड़ो में twin capitals of vast empire माना जाता है, ठीक। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को इंडस वैली सिविलाइजेशन की दो राजधानियां मानी जाती हैं, जो कि सबसे महत्वपूर्ण है। <clears throat> फर्स्ट पर्सन जिसने सिविलाइजेशन को इंडस वैली सिविलाइजेशन कहा वो और वो व्यक्ति था जॉन मार्शल। इसका जो टाइमलाइन है वो 2300 से 1700 बीसी के बीच में है, मतलब टोटल ये सभ्यता 600 साल के आसपास रही, 600 ईयर्स के आसपास रही, ठीक। मोस्ट एक्सेप्टेड डेट यही है। हालांकि कार्बन डेटिंग ये प्रमाण देता है कि 2300 से 1900 के बीच में ये सभ्यता रही है। ओके, मतलब 2300 से 1900 के बीच में इस सभ्यता का कल्मिनेशन रहा है, मतलब ये सभ्यता चरम पर थी इस समय, विकास पर थी, ग्रोथ कर रही थी इस समय 2300 से 1900 बीसी के आसपास। मतलब जो पहले 400 साल थे वो ग्रोथ का पीरियड था, विकास का पीरियड था, और जो बाद वाले 200 ईयर्स रहे वो डिक्लाइन का फेज था। ये कह सकते हैं क्या? हाँ, ऐसा इंटरप्रिटेशन करना आप सीखो। Indus civilization was contemporary to Mesopotamian civilization and Egyptian civilization, इनके पैरेलल थी, ठीक है। पैरेलल थी मतलब उधर वो सभ्यताएं थीं और हमारे देश में इंडस वैली सिविलाइजेशन हुआ करती थी। इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक्सपेंशन कहाँ कहाँ था? तो पाकिस्तान और इंडिया, ठीक है, पाकिस्तान में बलूचिस्तान, पंजाब, सिंध। इंडिया में Punjab, Gujarat, Rajasthan, Haryana, western UP, झार, Jammu and Kashmir and western Maharashtra. मतलब जम्मू एंड कश्मीर सबसे नॉर्थ में और वेस्टर्न महाराष्ट्र सबसे साउथ में। ठीक, और ईस्ट वेस्ट में वेस्टर्न यूपी सबसे ईस्ट में और बलूचिस्तान सबसे वेस्ट में। तो Indus valley civilization north south east west की साइड्स हमने देख ली। सबसे वेस्ट में है बलूचिस्तान, सबसे ईस्ट में है वेस्टर्न यूपी, सबसे साउथ में है वेस्टर्न महाराष्ट्र और सबसे नॉर्थ में है जम्मू एंड कश्मीर। ठीक, हमको पता चल गया। इसका शेप ट्रायंगुलर था और मांडा जम्मू एंड कश्मीर में था सबसे नॉर्थ में। सुक्ता जंडौर ये अपने आप में वेस्टर्न प्रोविंस थी, सुक्ता जंडौर बलूचिस्तान में, और आलमगीरपुर वेस्टर्न यूपी में था, ये सबसे ईस्टर्न मोस्ट साइड साइड थी। और वेस्टर्न महाराष्ट्र में दाइमाबाद सबसे सदर्न यानी कि दक्षिणी साइड थी इंडस वैली सिविलाइजेशन की। तो इस तरह से हम बॉर्डर बना सकते हैं अपने दिमाग में कि इंडस वैली सिविलाइजेशन कहाँ से कहाँ तक फैली थी, है ना। सो, किसने किसे खोजा थोड़ा सा देखते हैं। हड़प्पा को दयाराम साहनी जी ने खोजा, Mohenjodaro Rakhaldas Banerjee, Chanhudaro, N G Majumdar, Lothal, S R Rao, Kalibangan, Amal Nanda Ghosh and R S Bisht ने Banawali, Dholavira J P Joshi, Ropar B Bilal, Sutkagen Dor Aurel Stein. हाँ, और हड़प्पा के जो मेजर एविडेंसेस हैं उनको थोड़ा सा ध्यान देंगे। तो कॉन्च ऑक्स है ना, और portrait of mother goddess fertility का साइन है। सर्कुलर प्लेटफॉर्म जो कि ईंटों का बना हुआ था, मौसलम सिमेट्री थी इसमें। इसके अलावा remnants of wheat and barley यानी कि इन दो अनाजों के रेमिनेंट्स बचे हुए अवशेष पाए गए। Brass hand and barrow, portrait of fisherman on pot, evidence of two mounds, दो टीलों की प्रूफ हैं जिसमें ईस्टर्न माउंट, वेस्टर्न माउंट। हड़प्पा की हम बात कर रहे हैं। एंड एंड हड़प्पा में और क्या मिला है? ईस्टर्न माउंट सिटी माउंट है और वेस्टर्न माउंट फोर्ट माउंट है, यानी कि जो किलेदार संरचना है वो वेस्टर्न माउंट है। ओके, माउंट ज्योमेट्री डिस्ट्रिक्ट कहाँ कहाँ पे है? तो करंट साहिवाल पाकिस्तान में है। एंड ये लेफ्ट बैंक ऑफ रिवर है हड़प्पा की जो साइड थी, कहाँ पे थी? Left bank of river Ravi. Mohenjodaro, Mohenjodaro के बारे में कौन कौन से एविडेंस पाए गए तो उनको देखेंगे। अब माउंट ऑफ डेड, अगर सिंधी की बात करें, सिंधी भाषा में मोहनजोदारो का मतलब होता है माउंट ऑफ डेड, मृतकों का टीला। एक बड़ा सा स्नानागार है, vast bath, most remarkable feature है मोहनजोदारो का। एंड इसमें ये वर्ल्ड की मोस्ट अमेजिंग कंस्ट्रक्शन साइट है, कंस्ट्रक्शन साइट है। हाँ, जॉन मार्शल ऐसा बोलते हैं मोहनजोदारो के बारे में। मोस्ट नंबर ऑफ सील्स, सबसे ज़्यादा सील यहाँ से मिले और सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड यहाँ से मिले, सबसे बड़ी ग्रेनरी यहाँ से मिली। ब्रोंज स्टैचू डांसिंग गर्ल की जो थे वो भी मोहनजोदारो से मिली। योगी जो पुजारी जिसको बोला जाता है, योगी की स्टैचू, टॉर्सो था बेसिकली, टॉर्सो का मतलब होता है आधा शरीर। और स्टैचू ऑफ पशुपति शिवा ये भी यहाँ से मिला। एंड क्लैमसेल ट्रैक्स यहाँ से मिले। हॉर्स टीथ प्रॉबली यानी कि लगभग घोड़े के दांत जैसी एक संरचना यहाँ से मिली। और क्लोथ्स ऑन वेट सॉइल यानी कि गीली मिट्टी में कपड़े के निशान यहाँ से मिले। कॉटन क्लोथ्स के प्रूफ यहाँ से मिले और एलिफेंट के क्रेनियल सेक्शन यहाँ से मिले हैं। और ये लोकेशन लरकाना डिस्ट्रिक्ट है, पाकिस्तान में, सिंध स्थान में पड़ता है ये। और ये लेफ्ट बैंक ऑफ इंडस है, हड़प्पा लेफ्ट बैंक रावी, ये लेफ्ट बैंक इंडस। ठीक है, कुछ और बातें। चन्हूदारो, तो चन्हूदारो में क्या मिला है? Bead making factory and furnace. Furnace मतलब होता है आग की भट्टी, जहाँ से मनके बनाए जाते थे। इसके अलावा ornate elephant, toy, lipstick, curved bricks मतलब टेढ़े ईंट, खप्पर वाले ईंट, कुत्ते के पाँव के निशान, डॉग्स पा मार्क, ठीक है, ऑन चेजिंग कैट, बिल्ली का पीछा करते हुए, ऐसा साइन है। कालीबंगन, कालीबंगन में क्या क्या मिला? ब्रिक्स, कच्ची ब्रिक्स जिसमें कि बिल्डिंग को बनाने के लिए होता था। Baked bricks, construction of drains and walls, wells यानी कि कुएं और नहाने के पर्पज में जो यूज होते थे वहाँ पर ब्रिक्स का यूज किया गया है। इसके अलावा जुते हुए खेत, प्लाउड फील्ड, अर्थक्वेक एविडेंस यहाँ से मिलते हैं। इसके अलावा फायर पिट यहाँ पे मिलता है, वेल एंड रेक्टेंगुलर पिट भी यहाँ पे मिलता है। इसके अलावा ये बैक्ड ब्रिक के बने हुए प्लेटफॉर्म्स यहाँ से मिलते हैं। सेवन फायर पिट कहाँ से मिलता है? बोलो बोलो, कालीबंगन से। Seven fire pit on line on second platform, second platform में सात गड्ढे हैं लाइन से फायर पिट के। इसके अलावा स्टेटाइट एंड क्ले सील हैं एंड पीसेस ऑफ पॉटरी ये भी मिलते हैं कालीबंगन से। अच्छे फैक्ट दिए हैं, हल्के हल्के नहीं, गंभीर हैं। और कालीबंगन साइट राजस्थान के हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ठीक है, ये हरियाणा के बॉर्डर में लगता है। लोथल, मेजर पोर्ट यहाँ पे है ट्रेड के लिए, वेस्ट एशिया से ट्रेड होता था। इसके मेन फीचर क्या क्या है, इसमें डॉक यार्ड पाया गया, डॉक यार्ड वो जहाँ से, अ, शिप्स को रोका जा सकता था और उनसे सामान उतारा और उसमें लोडिंग की जा सकती थी। एंड डॉक यार्ड वो एरिया होता है जहाँ पे शिप को एंट्री कराया जाता है बेसिकली। ओके, इसमें कौन कौन से एविडेंस पाए गए हैं, तो Persian currency, seal, solid painted pot, paddy, bajra, Persian seal, horse sculpture and three couplet tomb, इतनी चीज़ें यहाँ से पाई गई हैं। फाइन। इसकी लोकेशन अहमदाबाद और ये भोगवा रिवर के किनारे है, ठीक है। अहमदाबाद गुजरात भोगवा रिवर के किनारे है। नदी का नाम याद रखना भोगवा, बड़ी भोग वाली तभी लोथल उधर था, ऐसा कह सकते हैं। धौलावीरा, ये इंपॉर्टेंट है, इससे UPSC में क्वेश्चन आया था। इसमें रेक्टेंगुलर सिटी था ये, और ये डिवाइडेड था तीन पार्ट में, ये ध्यान देने वाली बात है। Fort, central part, lower town. Huge water reservoir यहाँ से मिला है जो एंशिएंट वाटर कंजर्वेशन या वाटर मैनेजमेंट सिस्टम का प्रूफ देता है धौलावीरा में। वाटर मैनेजमेंट सिस्टम यहाँ पे था, लार्ज साइज ऑफ इंस्क्रिप्शन यहाँ से मिला है और टेन मार्क हड़प्पन इंस्क्रिप्शन भी धौलावीरा से मिला है। रन ऑफ कच्छ गुजरात में इसकी लोकेशन है। सुरकोतदा, इसकी स्पेशलिटी क्या है, ये फोर्टिफाइड सिटी था एंड हैबिटेशन एरिया इसमें है। ये टू, इसमें दो पार्ट हैं इस शहर के और इसके एविडेंस है। इसमें पॉट ब्यूरियल मिला है और हार्स बोन प्रोबेबली है ना, काल्पनिक मतलब ऐसा लगता है। कच्छ डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात में इसकी लोकेशन है। रोपर, रोपर मॉडर्न नाम इसका रूपनगर है, पंजाब में पड़ता है, left bank of Sutlej river. एक चीज़ याद रखो, ज़्यादातर लेफ्ट बैंक में ही लोकेटेड है, ज़्यादातर, सभी नहीं। रॉक्सील यहाँ से मिले हैं, चार्ट वेट यहाँ पे मिला है, copper arrow tip and axe, pottery, razor. इसके अलावा डोमेस्टिकेटेड डॉग के ब्यूरियल विद मैन, ये भी इसका प्रूफ यहाँ पे मिला है। इसलिए तो बोला जाता है डॉग सबसे पहले मनुष्य द्वारा डोमेस्टिकेट किया गया इस एनिमल है। और कुछ बातें देखते हैं। दाइमाबाद, दाइमाबाद कहाँ पे है? दाइमाबाद है अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में, left bank of Pravara river, ठीक है। ये फैक्ट हो गया। जब तक लेफ्ट है तब तक चिंता नहीं है, लेफ्ट तो हम आसानी से याद कर लेंगे, जब राइट आएगा तब ध्यान देंगे। Southern most site of Indus civilization है Daimabad. Okay, man driving a chariot, इसका एविडेंस है जो कि बुल और राइनो फिगर के एविडेंस हैं। सील ऑफ इंडस स्क्रिप्ट यहाँ पाई गई है, पॉट, सॉसर, कप, ये चीज़ें भी यहाँ पे पाई गई हैं, ठीक है। एंड कुछ और बातें, बनवली, बनवली है, बनवली है फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट हरियाणा में। इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, इसमें three levels of Indus culture हैं। थ्री लेवल का मतलब early, mature and late, very important.
इसमें हड़प्पा के तीनों फेज हैं, अर्ली, मैच्योर एंड लेट। इसके अलावा क्रिस क्रॉस रोड्स हैं dividing city into grid pattern. Grid pattern में सिटी है ये Banawali. Lapis lazuli and carnelian bead यहाँ पे पाई गई है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। Lapis lazuli and carnelian bead ये कहाँ से इंपोर्ट किया जाता था, ज़रा ध्यान बताओ ज़रा। ये आता था मेसोपोटामियन से। प्लाउ शेप्ड टॉयज यानी कि खिलौने आकार का हल मिला है। कॉपर एरो, कॉपर एरो की टिप यहाँ पे मिली है। सील एंड वेट्स इसमें मिले हैं। ये फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट ऑफ हरियाणा में पाया जाता, मतलब आज की इसकी लोकेशन है, ठीक है। कुछ और फैक्ट देखते हैं। अच्छा, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो एग्जाम में आने के लिए इंपॉर्टेंट है। साइट्स और उनके एविडेंस देखते हैं तो बालाकोट, इसमें पीस ऑफ बेंगल मिले हैं जो कि सेल से बने हुए थे। मांडा, ब्रोंज मेड स्क्रूपिन मांडा से मिला है। देखो कितने इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं कि ऐसे आप ढूंढते रह जाओगे। नौसारों में evidence on verm vermilion on forehead of a woman, ठीक है, औरत के माथे पे जो वर्मिलियन का निशान होता है उसका एविडेंस यहाँ से मिला है। वर्मिलियन जो पहना जाता है उसका यहाँ से प्रूफ मिला है। Rangpur rice bran, Lothal two wheel of circular mill, Kalibangan copper culture का प्रूफ है। Harappa picture of plant growing from the woman's womb, ठीक है। Hulas Indus script containing seal, Sutkagen Dor remnants of clay bangles, Mohenjodaro joint animal sculpture, ये सारी चीज़ें यहाँ से मिली हैं। और बॉडी सीप की, एलिफेंट की, एलिफेंट में हेड और बॉडी सीप की एक ऐसा स्कल्पचर, ये जॉइंट स्कल्पचर ऑफ एनिमल है, यानी कि गणेशा से बहुत पहले एक जॉइंट स्कल्पचर मिला है जिसमें बॉडी सीप की है और हेड एलिफेंट का है। क्या कल्पना थी, ठीक है। कुछ एग्जाम के लिए और इम्पोर्टेंट पॉइंट देखेंगे। इंडस सिविलाइजेशन में जो इनहेबिटेंट्स थे वो स्टार्ट कर दिया था क्या, cultivation of cotton for first time. And Indus civilization खरीदते थे, बेचते थे क्या, बार्टर सिस्टम के माध्यम से, यानी कि वस्तु विनिमय के आधार पर ये ट्रेड करते थे, ठीक। Because coins were not in circulation, सिक्कों का उनको सर्कुलेशन नहीं था सिक्कों का। Weight of Indus civilization were mainly cubical, यानी कि जो भार थे, बाट थे जिसे तौल की जाती है, वो क्यूबिकल शेप के थे, गोल नहीं थे। मेलुहा जो सिंध रीजन को आइडेंटिफाई करता है वो, और कहाँ पे ये साइन का, इस साइन का प्रूफ मिला है मेसोपोटामिया में। तो ये ट्रेड बताता है कि मेसोपोटामिया और इंडस वैली सिविलाइजेशन के बीच में ट्रेड था। इसके अलावा मेटल स्कल्पचर जो कि लोस्ट वैक्स हनीकॉम्ब मेथड से डेवलप किया गया था, मेटल बनाया गया था, उसका प्रूफ है यहाँ पर। एंड इसके अलावा कुछ स्कल्पचर मिले हैं जो कि ऑब्टेन किए जाते हैं एनिमल एंड बर्ड के। Most of the seals were made up of steatite, ज़्यादातर सील्स स्टेटाइट की बनी होती थी। स्टेटाइट कच्ची मिट्टी को जब पकाते हैं तो वो होती है स्टेटाइट और उसको सेप दिया जाता है, ठीक है, कच्ची मिट्टी को पकाकर फिर उसको सेप दिया जाता है तो वो है steatite. Highest marking on the seal of Indus civilization is of one horn bull, यानी कि सबसे ज़्यादा सील वन हॉर्न वाले जो बुल हैं उनके हैं, ठीक है, वन हॉर्न बुल के सील सबसे ज़्यादा हैं। एंड देन इसके बाद बुल और तब बुल विद हम्प, जो सबसे ज़्यादा वन हॉर्न बुल के हैं, देन बुल विद हम्प के सबसे ज़्यादा सील हैं। और इम्पॉर्टेंट स्पोर्ट अपने आप में डाइस था, पासा खेलना सबसे महत्वपूर्ण, पासा सबसे महत्वपूर्ण खेल था इन लोगों का, ठीक है। अब कुछ एविडेंस जो मोहनजोदाड़ो से मिले हैं उनके बारे में थोड़ी बात करते हैं। योगी पशुपति सील, जो कि जिसके लेफ्ट साइड में राइनो और बफलो बैठा हुआ है, राइट साइड में टाइगर और एलिफेंट बैठा है। इसको आप कैसे याद कर याद कर सकते हैं? तो लेफ्ट टू राइट आप पढ़ते हैं ना, इसको याद कर लो, R B rhino buffalo tiger elephant, R B T E, और बीच में है टू डियर्स। तो टोटल छः एनिमल और पांच डिफरेंट टाइप के हैं पशुपति शिवा सील पर जो अंकित हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं तो इनको आयरन का ज्ञान नहीं था, गोल्ड, सिल्वर, कॉपर, ब्रोंज, ये चार तरह की धातुओं का ज्ञान था, बहुत इंपॉर्टेंट है। Use of hand driven spinning, हाथ से चलाने वाली स्पिन मशीन का इनको नॉलेज था, आइडल वर्शिप करते थे, पूजा करते थे, मूर्ति की lack of evidence of remains. चलो कुछ और वैदिक पीरियड में हम आ चुके हैं। वैदिक पीरियड में सबसे पहले ये वेद से ओरिजिन हुआ शब्द है। वेद का मतलब होता है नॉलेज, इस शब्द का मतलब होता है नॉलेज। वैदिक सिविलाइजेशन को आर्यन सिविलाइजेशन भी कहते हैं और ये अपने आप में नई सिविलाइजेशन थी जो कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद डेवलप हुई थी। फाइन। वेद में हाँ, वेद में आर्यन हिस्ट्री का सोर्स है। वैदिक literature is mostly attributed to Aryans, ठीक। वैदिक पीरियड को टू पार्ट में डिवाइड करते हैं, ऋग्वैदिक ऋग्वैदिक पीरियड 1500 बीसी से लेकर 1000 बीसी तक, पोस्ट वैदिक पीरियड 1000 बीसी से लेकर 600 बीसी तक, ठीक। There is a difference in opinion between the historian on issue of original evidence of Aryan, मतलब कि आर्यन की ओरिजिन कैसे हुई इस बारे में हिस्टोरियन में डिबेट है, लैक ऑफ क्लैरिटी है, ठीक। बट जो कुछ हम बात करते हैं कि इसकी ओरिजिन कैसे कहाँ से हुई, क्या क्या चीज़ें थी, तो एक एक बात सब कुछ हम समझते हैं।
एल डी काल कहते हैं आर्यंस की जो ओरिजिन, ओरिजिनल हैबिटेट था वो कश्मीर और हिमालयन एरिया में था। और पंडित गंगानाथ झा कहते हैं ये ब्रह्मर्षि कंट्री थी। डॉक्टर अरविंद चंद्र दास कहते हैं ये सप्त सैंधव क्षेत्र था। डी, डी एस त्रिवेदी कहते हैं ये देवकी स्टेट मुल्तान, देविका स्टेट मुल्तान पे आर्य का मेन वास है, मेन हैबिटेट, ओरिजिनल हैबिटेट है। सदर्न रसिया बोलते हैं गॉर्डन चाइल्ड, कि दक्षिण रसिया से गॉर्डन चाइल्ड मानते हैं। सेंट्रल एशिया से कौन मानता है? Max Muller. North pole से कौन मानते हैं? पंडित बाल गंगाधर तिलक। तिब्बत से कौन मानता है? स्वामी दयानंद सरस्वती। जर्मनी से कौन मानता है? हार्ट पेनका। हंगरी से कौन मानता है? डॉक्टर गिलिस। आर्यंस की जो ओरिजिनल स्थान है उसका ये हो गया डिस्कशन। और वैदिक लिटरेचर के कुछ इंपॉर्टेंट कल्चरल एस्पेक्ट समझते हैं, तो आइए देखते हैं। Most ancient, most ancient in Indian literary tradition. Literary tradition में सबसे पुराना है वैदिक। इसमें फोर वेदास होते हैं, ऋग्वेदा, यजुर्वेदा, सामवेदा, अथर्ववेदा। ठीक इसी क्रम में, इसी क्रम में, ये इस क्रम से लिखा है, ध्यान देना। फोर पार्ट्स इसमें, संहिता, ब्राह्मण का, आरण्य, उपनिषद। ठीक, ये चार पार्ट हो गए। ऋग्वेदा, अब ऋग्वेदा की एक एक बातें करेंगे। सो स्टार्टिंग फ्रॉम ऋग्वेदा, ये सबसे पुराना है, ओल्डेस्ट। ठीक, और ये कलेक्शन है हिम्स का और प्रेयर्स का, मतलब, मतलब ये गद्य नहीं है, ये पद्य है। ठीक है, और इसमें टेन मंडल्स हैं, दस सौ अट्ठाईस, one thousand twenty eight hymns हैं and, and ten thousand five fifty two verses हैं, जिसको ऋचा कहते हैं। ठीक, सूक्ता टेन ट्वेंटी एट, जिसमें कि वन थाउजेंड सेवनटीन सूक्ताज इन सकल, सकल हैं एंड ग्यारह सूक्ताज इन बालखिल्य हैं, बालखिल्य, बालखिल्य। ठीक, थोड़ा ध्यान लेके पढ़ना, शब्दों पे ध्यान देना। मेंशन क्या क्या कहता है ये, first mention of the word varna, यानी कि वर्ण व्यवस्था में जो वर्ण शब्द है इसका पहला मेंशन है ऋग्वेद में। और गोत्र और शूद्र, ठीक, ये दोनों, तीनों वर्ण, गोत्र, शूद्र, ये आपने सुना होगा ना, ब्राह्मणों में गोत्र होता है और शूद्र चार वर्णा में एक टाइप है। गायत्री मंत्र, इसका जिक्र यहीं पे है। और ऋग्वेद के हिसाब से गायत्री मंत्र को, मंत्र को स्वयं विश्वामित्र ने क्रिएट किया है। लोहे के का मेंशन यहाँ तक नहीं है। ठीक, क्यों? क्योंकि ऋग्वेद के करीब चार सौ पाँच सौ साल बाद लोहे की खोज होती है। हम बात करेंगे लोहे की खोज लेटर वैदिक में। और इसमें डिस्क्रिप्शन ऑफ ट्वेंटी वन रिवर्स हैं, जिसमें नादी सूक्त का भी जिक्र है। नाइन्थ मंडल में all one hundred fourteen suktas are dedicated to Soma.
एंड पुरोहित जिसको होता कहते थे वो इसमें मेंशन है। ब्राह्मण ऐतरे एंड कौशिकी, ये उसके, ये दो ब्राह्मण हैं। देखो ब्राह्मण वहाँ पे ये शब्द आया है किसी वेद को सिंपल, सिंपल तरीके से एक्सप्लेन करने वाले टेक्स्ट के लिए ब्राह्मण, ब्राह्मण वर्ड यूज किया गया है, ठीक है, वो है ब्राह्मण। तो ऐतरे एंड कैसे कौशिकी, ये बेसिकली ये दो ब्राह्मण हैं किसके, ऋग्वेद के, और इनको गाने वाला होता कहलाता है। इसके अलावा पुरुष सूक्त ये टेंथ मंडल में है, ठीक। कुछ और बातें, एक वर्ड यहाँ पे हमको मिला था बड़ा काम का, ये गायत्री मंत्र और शूद्रा, इनको देख लेते हैं। तो शूद्र पुरुष सूक्त के दसवें मंडल में मेंशन है शूद्र ये, और थर्ड मंडल में, थर्ड मंडल में गायत्री मंत्र का जिक्र है, गायत्री मंत्र थर्ड मंडल। चलो फाइन, ऋग्वेद। देन हम बात करेंगे यजुर्वेद की। सो, यजुर्वेद क्या है? ये कलेक्शन है हिम्स एंड ये है रिचुअलिस्टिक, ये भी पोएम के फॉर्म में है, ये भी रिचुअलिस्टिक है, ठीक। और इसमें प्रोज वर्सेस भी हैं, प्रोज एंड वर्सेस दोनों हैं, तो ये अपने आप में प्रोज भी है, इस बात को हम थोड़ा ध्यान देंगे, ठीक है। Not alone poem. Two branches हैं, कृष्णा यजुर्वेदा जो कि प्रोज एंड वर्स दोनों हैं, शुक्ल यजुर्वेदा जो कि केवल वर्स है जिसमें कि प्रोज नहीं है, यानी कि ये गद्य एवं पद्य दोनों है। हिंदी माध्यम वाले ध्यान देंगे, गद्य प्लस पद्य है और ये केवल पद्य है, ठीक, ये केवल पद्य है। वर्स लास्ट पार्ट है ये ईसोपनिष, ईसोपनिषद का, इसका ईसोपनिषद इसका लास्ट पार्ट है जो कि अपने आप में स्पिरिचुअल थिंकिंग के बारे में है, ईसोपनिषद। इसके अलावा कुछ ब्राह्मण टेक्स्ट हैं इसके, शतपथ ब्राह्मण एंड तैत्तिरीय ब्राह्मण। ये जो ब्राह्मणाज हैं ये यजुर्वेद के ब्राह्मणाज हैं। अगेन मैं फिर बता दूं, ब्राह्मणाज क्या होते हैं? वो टेक्स्ट होते हैं जो वेद को सिंप्लीफाई करने के लिए लिखे गए थे। और इसका जो प्रीस्ट है वो है अध्वर्यु। अध्वर्यु इसकी जो रिचुअल्स हैं उनको परफॉर्म करवाने के लिए जिम्मेदार प्रीस्ट है। अथर्ववेदा, तो देखो अथर्ववेदा से पहले हम लोग सामवेदा कर लेते हैं, क्रम से हो जाएगा। सबसे लास्ट में अथर्ववेदा आता है, उससे पहले सामवेदा आएगा। तो सामवेद, साम का मतलब होता है म्यूजिक, एंथम, और इसमें मंत्राज हैं जो गाए जाते हैं ड्यूरिंग द ओकेजन ऑफ यज्ञ, यजना जिसको आप यज्ञ हिंदी में कहते हैं, उस समय जो मंत्र गाए जाते हैं वो हैं सामवेद में, ठीक। और इसका जो प्रीस्ट है वो उसको उद्गाता कहते हैं, यानी कि जो इन मंत्रों को गा, गाएगा उसे उद्गाता कहते हैं। और इसमें 1875 वर्सेज हैं, इसके मेजर ब्रांचेज हैं जो इसके, इसके ब्राह्मण ब्रांचेज हैं, कौतुम्बा, रामानिया एंड जयमनिया, जयमिनिया, जयमिनिया। और इसका जो ब्राह्मण है वो है तांड्या एंड पंचविस, तांड्या या पंचविस, इसका जो ब्राह्मण है वो ये है। अब हम बात करेंगे अथर्ववेदा की। थोड़ा इसको ध्यान देना, ये बाकी वेदों से कई मामलों में अलग है और पहले तीन ही वेद कंपोज किए गए जिनकी हमने अभी बात कर ली, ये फोर्थ बाद में कंपोज किया गया है, ठीक है। इसमें ट्वेंटी पार्ट्स हैं, सेवन थर्टी सूक्ताज हैं और five thousand nine hundred eighty seven mantras हैं। आउट ऑफ five thousand nine hundred eighty seven mantras, twelve hundred mantras वो ऋग्वेद से लिए गए हैं। ब्रह्मा, ब्रह्मा को बताया गया है priest chanting mantra of Atharvaveda, ठीक, यानी कि ब्रह्मा वो है जो अथर्ववेद के मंत्रों को चैट करता है, मतलब चैंटिंग करता है, ठीक है। और इसकी जो टू ब्रांच हैं वो है पीपलाड एंड शौनाक। शौनाक इसमें मेंशन किसका है? मगध और अंग महाजनपद का मेंशन है, ठीक। और ये बताता है कि ये रिमोट स्टेट थे। इसके अलावा ये सभा और समिति, ये थोड़ा थोड़ा डेमोक्रेसी का एग्जाम्पल आ गया। सभा समिति जो डिसीजन मेकिंग के लिए बॉडी थी, इनको बताया गया ये प्रजापति के दो डॉटर हैं। देखो ये सभा एंड समिति बेसिकली डिसीजन मेकिंग बॉडीज थी, जहाँ पे बैठ कर डिस्कशन होता था, डिसीजन लिए जाते थे। और उनको बताया गया प्रजापति, प्रजापति ब्रह्मा को कहते हैं, प्रजापति के दो डॉटर हैं, ठीक। और इसका जो ब्राह्मण है वो गोपथ है और एकमात्र इसका ब्राह्मण है जिसको हम गोपथ कहते हैं अथर्ववेद की, ठीक। अब बात करेंगे शतपथ ब्राह्मण की। तो जो शतपथ ब्राह्मण है इसने शुक्ल यजुर्वेद से इसकी उत्पत्ति होती है, ठीक है, शतपथ ब्राह्मण की। इसमें फ्लडिंग स्टोरीज हैं, डॉक्ट्रिन ऑफ रिकारनेशन है। इसके अलावा रिकारनेशन का मतलब अवतार, पुनर्अवतार, पुररवा और उर्वशी की स्टोरी है इसमें। इसके अलावा पुरुष मेधा यज्ञ, पुरुष मेधा यज्ञ का डिस्क्रिप्शन इसमें है, जिसमें कि वाइफ हस्बैंड्स बैटल हाफ कहा जाता था, हस्बैंड्स बेटर हाफ जिसे कहा गया है, किसमें कहा गया है? शतपथ ब्राह्मण में। इसमें कुरु और पांचाल का जिक्र है। साथ में यह भी बताया गया है कि best representative of Vedic civilization वो कुरु और पांचाल में मिलता है, और राजसूय यज्ञ के बारे में भी शतपथ ब्राह्मण में मेंशन है, ठीक है। वाइफ को बेटर हाफ किसमें बताया गया है? शतपथ ब्राह्मण में। फाइन, कुछ और चीज़ें नीचे से होके आते हैं। इसके अलावा दस राग, दस राज्ञवार मतलब दस राजाओं का युद्ध, बैटल ऑफ टेन किंग, ये सेवन्थ मंडल ऑफ ऋग्वेद में मेंशन है। पहली चीज़, आर्यन और नॉन आर्यन के बीच में ये युद्ध हुआ था। कहाँ पे हुआ था? तो बैटल ऑफ पौरुषणी, जिसको कि रिवर रावी का उस समय पौरुषणी नाम था, उसके बैटल, उसके, उसके किनारे पे ये युद्ध लड़ा गया था। किंग सुदास यानी कि त्रित्सु डायनास्टी के राजा versus association of ten kings, इसमें युद्ध हुआ। किंग सुदास जो कि त्रित्सु डायनास्टी के थे और दस राजाओं की का एक समूह था जो इस, इसमें लड़ने वाले थे। तो वो कौन थे? पांच जन, फाइव स्मॉल ट्राइब्स और पख्त बल भलनास शिवा किंग ऑफ विशालिन। ये बेसिकली बस इनके नाम हम याद रखने की आवश्यकता नहीं है, आप बस ये समझ लो कि टेन किंग्स और किंग सुदास के बीच में युद्ध था। कौन जीतता है? सुदास फाइनली जीतता है। और इसका जो प्रीस्ट होता है वो होता है वशिष्ठ, ठीक, वशिष्ठ इसका प्रीस्ट होता है। अब हम बात कर सकते हैं उपनिषद की। हाँ, अब हम उपनिषद की बात कर सकते हैं। सो उपनिषद वेदांत हैं बेसिकली, मतलब वेदों के अंतिम पार्ट हैं उपनिषद। ये बेस्ड ऑन फिलॉसफी होते थे और इसका जो लिटरल मीनिंग है वो ये मतलब है कि जो डिसिपल यानी कि जो शिष्य है वो अपने टीचर के पैरों के पास बैठकर नॉलेज ले रहा है, उसे उपनिषद बोलते हैं। पैरों के पास ना कह लो, कह लो पास में बैठकर, ऐसा पैर का जिक्र नहीं आता। डिसिपल यानी कि शिष्य अपने गुरु के पास बैठकर जो नॉलेज लेते हैं उसे उपनिषद कहते हैं, ठीक है। अब कुछ हम बात करेंगे उपनिषदों के नाम और उनके बारे में। तो श्वेता श्वेताश्वर, एक तो मेरी हिंदी कमज़ोर, उसमें वो इंग्लिश में पढ़ना पड़ता है। श्वेताश्वर, तो इसमें फर्स्ट मेंशन ऑफ सल्वेशन, ठीक है, पहला मेंशन है सल्वेशन का। बृहदारण्यक उपनिषद में याज्ञवल्क्य और गार्गी डायलॉग है। गार्गी से याद आया, यूट्यूब पे एक फिल्म है गार्गी, एथिक्स पर है, बहुत अच्छी फिल्म है, देखिए, ठीक है। छंदारोग्य उपनिषद, तो छंदारोग्य उपनिषद में ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, ये तीन आश्रम का है, चार आश्रम का जिक्र नहीं है। किसका है? तीन आश्रम का जिक्र है, ठीक। और लेजेंड ऑफ सत्यकाम जबल, ठीक है, इनका इस लेजेंड का यहाँ पे जिक्र है। इसके अलावा जब लोपनिषद, जब लोपनिषद, तो जब लोपनिषद में फोर आश्रम हैं, छंदारोग्य उपनिषद में तीन आश्रम हैं। छंदारोग्य में ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ कॉमन है, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ जबलो जबलोपनिषद में भी हैं, और संन्यास इसमें जो है वो जबलोपनिषद में एक एक्स्ट्रा है, ये एक्स्ट्रा है, ठीक, इस पे ध्यान देंगे। मुंडकोपनिषद, तो मुंडकोपनिषद में सत्यमेव जयते जो हमारे एम्बलम में है, नेशनल एम्बलम में या हमारे नोटों में जो सत्यमेव जयते लिखा रहता है वो है। इसके अलावा कठोपनिषद, यम नचिकेता की स्टोरी है, कथा है, उसी कथा को उपनिषद के माध्यम से कठोपनिषद कहा जाता है।
चलो और कुछ देखते हैं, कुछ वैदिक वर्ड हैं उनकी मीनिंग देख लेते हैं। तो कृष्ण आर्य मतलब लोहे को कहा गया, कुसीद उधार यानी कि डेट को कहा गया, कुसीदिन उधार देने वाला यानी कि लेंडर को कहा गया, तक्ष, तक्ष जो कहा गया कारपेंटर को, तक्ष, वेकनट या हाँ वेकनट ही कहेंगे, वेकनट इंटरेस्ट असर पर को कहेंगे यानी कि जो ब्याज वसूलने वाला है उसको। स्पास, स्पास जासूस को कहा जाता था, स्पाई जो करते थे। कुछ नदियों के बारे में ध्यान देंगे जो उस समय पॉपुलर नदियां थी। तो सरस्वती सबसे सैक्रेड रिवर मानी जाती थी इनके समय में, और इसके अन्य नाम हैं नदीत्मा, देवीत्मा और मैत्रीत्मा। तीनों नाम जो हैं वो रिवर सरस्वती के हैं। इंडस, तो देखो सबसे पहली बात समझिए कि सरस्वती सबसे पवित्र नदी थी, लेकिन इंडस जिसको सिंधु कहते हैं उसका सबसे ज़्यादा बार इसमें नाम मेंशन पाया जाता है वेदों में, और ख़ासतौर से ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा बार किस नदी का जिक्र है? इंडस रिवर का। और इसके अन्य नाम है Hiranyani. Hiranyani means name given due to economic importance की वजह से इसको हिरण्ययानी कहा जाता था। और पर्वत, large water body, large water body पर्वत। इंपॉर्टेंट फैक्ट ग्रामीणी एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में है, जो कि गांव का प्रमुख होता था। विस्पत एक क्लैन का प्रमुख होता था। उपाध्याय टीचर होता था जो वेदों और उनके सस्टेनेंस के बारे में बताता था, मतलब अपनी सस्टेनेंस के लिए, अपने अपने जीवन यापन के लिए वेदों की शिक्षा देता था। सभा इलीट या बुजुर्गों की अपने आप में एक डिसीजन मेकिंग बॉडी होती थी, जैसे कि मतलब आज कह सकते हैं कि एक ग्रुप होता था, ये कह सकते हैं इसमें कुछ लोग होते थे, सीनियर एल्डरलीज होते थे। समिति जनरल इंस्टीट्यूशन ऑफ कॉमन्स, जिसमें कि कॉमन मैन पार्टिसिपेट कर सकता था, ये भी अपने आप में डिस्कशन की बॉडी थी। ठीक, जो इसका कल्चर है ना, वैदिक कल्चर, वो रूरल है, ओरिजिनल कल्चर ऑफ आर्यंस। ठीक, और आस असम चक्र, असम चक्र ये क्या था? रहट पुली जिसको बोलते थे, जिससे पानी खींचा जाता था, उसको अश्म चक्र बोलते थे, अश्म चक्र, अश्म चक्र। ठीक, रहट होता था जिससे पानी खींचते थे, पुली। बिजनेस बार्टर सिस्टम में था, मतलब विनिमय पर आधारित था। एक रात कहते थे सुप्रीम रूलर को। ठीक, अथर्ववेद में इसका नाम मिलता है एक रात, जो रूलर होता था। Yama god of the world of dead, Yamraj से यम आया है ना, मरे हुए लोगों का देवता। त्रिवर्गा, धर्म, अर्थ, काम को त्रिवर्ग कहा जाता था। और पुरुषार्थ, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ये तीन पुरुषार्थ हैं, चार पुरुषार्थ हैं। त्रिवर्गा तीन हैं और पुरुषार्थ चार हैं। एक जरा ध्यान देते हैं कि कौन कौन से त्रिवर्गा और पुरुषार्थ आपस में मैच नहीं करते। धर्म इसमें, धर्म इसमें है, अर्थ इसमें, अर्थ इसमें है, काम इसमें, काम इसमें है। मोक्ष जो है एक पुरुषार्थ है जो कि त्रिवर्गा नहीं है। ठीक है, आते हैं कुछ और चीज़ों को नोट करेंगे। चीफ ऑफ ऋग्वैदिक गॉड्स, जो ऋग्वैदिक ईश्वर हैं उनके कुछ चीफ के नाम याद रखते हैं। देखो तो गॉड ऑफ अर्थ कौन कौन से हैं? पृथ्वी, सोम, बृहस्पति, अग्नि। Som third most important deity है, देवता है। All mantras of ninth mandal Rigveda are dedicated to Som. ठीक, सोम देवता के बारे में है। तीसरा सबसे महत्वपूर्ण देवता है ऋग्वेद का। अग्नि सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट देवता है, इसके नाम पर 200 हिम्स हैं। ठीक, फाइन, कुछ और देखते हैं। गॉड ऑफ सी वरुण था, ठीक, जो रेगुलेट करता था ऋतु को, मतलब मौसम को। एक बात आप नोट करो, मानसून वर्ड कहाँ से क्या बताता है कि ये जो मानसून बनते हैं ये समुद्री हवाओं के ऊपर से बनते हैं। अब वैदिक पीरियड को कैसे ये सब पता है ऋत कि मौसम जो है वो रेगुलेटर को उन्होंने वरुण नाम दिया जो कि गॉड ऑफ सी है। कहीं ना कहीं उनको इस तरह का कुछ रिलेशन पता था क्या? वी कैन नॉट से, कोई क्लेम नहीं किया जा सकता, बट हाँ कुछ लिंक तो मिल रहे हैं ना। हेड ऑफ मोरल ऑर्डर भी वरुण को कहा जाता था, हेड ऑफ मोरल ऑर्डर, और ऋत्स्य गोपा भी इसको कहते थे, जो रहस्य है जिसके पास मौसम का, उसे भी उसे उसे क्या कहते थे? वरुण कहते थे। और गॉड ऑफ प्लांट, पौधों का देवता, दवाओं का देवता, मेडिसिन्स, ठीक। Goats use to pull his chariot, बकरियां जिसके रथ को खींचती थीं, तो वो कौन था? वो था पुषान। पुषान को पौधों का और दवाओं का देवता कहा जाता था, और जिसके रथ को कौन खींचता था? बकरियां, ठीक। अच्छा, ये सब गॉड ऑफ स्काई हैं, ठीक। मित्र, विष्णु, सूर्य, अश्विन, फाइन। स्पेस, अंतरिक्ष का देवता कौन सा है?
तो इंद्र, इंद्र का नाम ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा बार है, ढाई सौ बार। इसके बाद अग्नि, अग्नि के बाद सोम। तो इम्पोर्टेंस सबसे ज़्यादा किसकी है? अग-, अग्नि, नो, अग्नि नंबर दो पर है, इससे ज़्यादा इंद्र है। इंद्र, अग्नि, सोम, ये तीन सबसे इम्पोर्टेंट नेम मेंशन है डेटी के या देवताओं के। तो इंद्र सबसे ज़्यादा, ये कौन होता था? इसको पुरंदर भी कहते थे, डिस्ट्रॉयर ऑफ फोर्ट, किलो को तोड़ने वाला, and lord of the world, world का देवता, ठीक है। और इसके नाम पर ढाई सौ हिम्स हैं ऋग्वेद में, एंड वार लीडर है, आर्यन गॉड है, रेन का, बरसात का देवता है इंद्र, ठीक। इसके अलावा रुद्र, आपा, वायु, मारुत और पर्जन्य, ये अपने आप में सब अंतरिक्ष के देवता हैं। विराट प्रभु पुरुष, जिसके मुख से ब्राह्मणों का जन्म हुआ, फुट से शूद्रास का जन्म हुआ, थाई से वैश्यास का जन्म हुआ, क्षत्रिय का जन्म हुआ आम से। अब देखो मॉडर्न साइंस के हिसाब से या एक जनरल साइंस के हिसाब से एकदम बकवास है, ठीक है, बट उससे हमें क्या, हमें नंबर लेना है तो नंबर लेने के बराबर का देख लो, बाकी आगे बढ़ो, ठीक है। पांच जन, इसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं? तो द्रुह्या, पुरु, यदु और तुर्वासु, अनु, ये पांच प्रकार की प्रजातियों का नाम वहाँ पे मेंशन है, ठीक है। पुरु, यदु, तुर्वासु, अनु, द्रुह्या, ठीक है, ये पांच प्रकार की जनजातियों के उस समय के नाम है। ये वैदिक जनजातियां थीं, इसी इन्हीं के क्षेत्र को पांचजन्य कहते हैं। ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, इनको वेदात्रयी कहा जाता है, ठीक है, यानी कि तीन वेद कहा जाता है। शुरुआत में मैंने बोला था ना तीन ही वेद है। और संहिता में चौथा वेद अपने आप ऐड हो जाता है, कहाँ गया? ये अथर्ववेद भी ऐड हो जाता है। ये तो तीन पहले से थे वेदात्रयी में, लेकिन जब संहिता कहते हैं तो उस समय अथर्ववेद और ऐड हो जाता है। तो इस एक वेद को और ऐड कर लो तो अपने आप में वेदात्रयी बन जाएगा संहिता, बराबर है ना? समझ समझ पा रहे हो? अच्छा, वेदांग का मतलब होता है जो वेदों का अंतिम हिस्सा है। तो इसमें क्या क्या चीज़ें हैं? एस्ट्रोलॉजी, ज्योतिष, एजुकेशन, शिक्षा, इयॉन, कल्प, ग्रामर, व्याकर व्याकरणा और निरुक्त, ये अपने आप में वेदांग हैं, वेदों के अंतिम हिस्से हैं। अच्छा, कुछ ऋग्वैदिक नदियों के बारे में उनके जो आधुनिक नाम है उनको जरा देख लेते हैं। अस्किनी नाम, चिनाब का उसमें अस्किनी नाम था, व्यास का उसमें विपाशा नाम था, रावी का उसमें पौरुषणी नाम था, झेलम का नाम था वितस्ता, झेलम का नाम था विशस्ता, गंडक का नाम था सदानीरा, सतलज का नाम था सुतुद्री, घग्गर का नाम था दृशाद्वती। दृशाद्वती, यहाँ पे ए और होना चाहिए, दृशाद्वती।
दृषाद्वती, ये है सही, दृषाद्वती, ठीक। अच्छा, कुछ मंडल्स और उनके आथर देख लेते हैं ऋग्वेद के। पहला मंडल से दसवां मंडल तक। तो पहले मंडल के लेखक हैं मधुचंद, मधुचंद और मेघातिथि, ये पहले मंडल के लेखक हैं। अध्याय, मंडल जो भी आपको कहना है कह लीजिए, मंडल का मतलब हमारा भाग या अध्याय से है। सेकंड मंडल को गृह गृह सम्मत ने लिखा। थर्ड मंडल को विश्वामित्र ने लिखा। फोर्थ मंडल को वामदेव ने लिखा। चौथे और पांचवें मंडल को अत्रि ने लिखा। याद रखिए महिलाओं का भी नाम है। भारद्वाज ने छठवें मंडल को लिखा, वशिष्ठ ने सातवें मंडल को लिखा, कण्व और अंग्रीश ने आठवें मंडल को लिखा, सोम देवता एंड अदर सेजेस ने नौवें मंडल को लिखा, विमदा, इंद्रा, साची और इन लोगों ने दसवें मंडल को लिखा। तो ये हैं ऋग्वेद के लेखकों के नाम, ठीक। अब हम बात करेंगे जैनिज्म के बारे में। ये तो हुआ वैदिक धर्म, अब हम बात करेंगे जैन धर्म की। बहुत ही फेमस जैन धर्म है। Jain is derived from Sanskrit word Jin, जिसका मतलब होता था विनर, और इसके फाउंडर हैं आदिनाथ, और इनके ग्रंथों को कहा जाता है निर निर्ग्रंथ। ये निर्ग्रंथ होना चाहिए, निग्रंथ नहीं, निर्ग्रंथ, ठीक है। या निग्रंथ होता तो भी ठीक था, निग्रंथ होता, चलो निग्रंथ लिखा आप मान लेते हैं, फाइन। पार्श्वनाथ इनके तेईसवें तीर्थंकर थे। टोटल कितने तीर्थंकर थे? चौबीस। पहले का नाम था आदिनाथ, ठीक है, फर्स्ट आदिनाथ, और तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ। ये सन ऑफ राजा अश्वसेन थे। अश्वसेन काशी के राजा थे, ये उनके बेटे थे पार्श्वनाथ। इनका बर्थ वाराणसी में हुआ था पार्श्वनाथ का, और इन्होंने अपने फॉलोअर्स को बोला कि आस्क टू फॉलो चातुर्यम, चातुर्यम को फॉलो करने के लिए बोला। अब चातुर्यम क्या है तो ध्यान देना, इसी में पांचवा जो पांचवा ज्ञान है वो जोड़ेंगे महावीर स्वामी। चातुर्यम पहले पहले था, पार्श्वनाथ ने चातुर्यम दिया था। तो क्या है? सत्य बोलो, truth, to speak truth, non violence अहिंसा, अवॉइड वायलेंस, अस्तेय मतलब होता है चोरी ना करो, और अपरिग्रह का मतलब होता है प्रॉपर्टी को कलेक्ट मत करो, ठीक है, प्रॉपर्टी को कलेक्ट मत करो। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हम देख लेते हैं कि फर्स्ट कांग्रेगेशन मतलब कि जो सभा जुड़ी थी वो उसके प्रेसिडेंट थे सुधर्मा। जैन कांग्रेगेशन जो सबसे पहले जुड़ी थी, मतलब समूह, कांग्रेगेशन का मतलब होता है एक बैठक कह सकते हैं, <clears throat> उसके सुधर्मा उसके प्रेसिडेंट थे। और यहाँ से डिवीज़न होता है जैनिज़्म का, और स्थूलभद्र और बाहु भद्रबाहु दो फॉलोअर्स ने अलग अलग सेक्ट शुरू किया जैन जैनिज़्म में, जिसमें कि स्थूलभद्र ने, अब चूंकि बहुत स्थूल था इसलिए उसने सफ़ेद कपड़े पहन लिए तो श्वेतांबर कहलाया। भद्र मतलब होता सुंदर, तो भद्रबाहु बहुत सुंदर था तो वो नंगा रहा और उसको बोलते हैं दिगंबर। ठीक है, दिगंबर भद्रबाहु वो नंगे रहे। और president for first Jain council, जो फर्स्ट जैन काउंसिल है, देखो फर्स्ट कांग्रेगेशन अलग बात है, फर्स्ट जैन काउंसिल अलग बात है, ये हमको अलग तरीके से याद रखना चाहिए। तो ये स्थूल भद्र के अंतर्गत हुई थी, कहाँ पे? पाटलिपुत्र में। स्थूल भद्र के अंतर्गत पहली जैन काउंसिल हुई कहाँ? पाटलिपुत्र में। और president of second Jain council Vallabhi में जो हुई थी उसके देवाधिगण, देवाधिगण इसके सेकंड काउंसिल के जो है वो प्रेसिडेंट थे, देवाधिगण खामाश्रम, जो भी नाम लिखा है आप देख लो, देवाधिगण, ये ये नाम तो मैं नहीं पढ़ पा रहा हूँ, आप अपने से पढ़ लो, श्रवण बाद में आएगा। जैन लिटरेचर जिसको अंगा कहा जाता है, और सिंबल पार्श्वनाथ का एक सांप था, अंग थ्योरीज थी, अंगा अंग कहा जाता है ना इसको, अंग ऐसे अंग अंगम। और जैन पार्श्वनाथ का जो स्नेक उनका अपने आप में सिंबल था। और फाउंडर ऑफ, अच्छा आजीवक सेक्ट के फाउंडर फाउंडर थे मक्खली गोसाल। कुछ और बातें हम पहले जैन धर्म के बारे में देखते हैं और ख़ासतौर से महावीर स्वामी के बारे में। तो महावीर स्वामी का जो जन्म हुआ था 540 बीसी में हुआ था। इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? कुंडलग्राम में हुआ था, जिसको कि कुंडलपुर भी कहा जाता है, वैशाली बिहार में पड़ता है। इनके फादर वो ज्ञात्री क्लब या क्लैन, जो क्षत्रियों का एक क्लैन था, उसके हेड थे, ज्ञात्री क्लैन, ठीक। उनका नाम था सिद्धार्थ। इनकी माँ त्रिशला जो है वो विदेह, विदेह त्रिशला, या उनका नाम कहीं कहीं पे विदेह दत्ता भी मिलता है, त्रिशला उनकी माँ का नाम था बेसिकली। ये चेटक की बहन थी, चेटक की बहन थी कौन? और चेटक कौन था? वो वैशाली का राजा, लिच्छवी रिपब्लिक का, लिच्छवी रिपब्लिक जो वैशाली के अंतर्गत आता था उसका हेड था चेटक, और उसकी बहन थी त्रिशला जो सिद्धार्थ की पत्नी थी, और इन दोनों की संतान था, संतान थे महावीर स्वामी। अच्छा, महावीर स्वामी की वाइफ का नाम है यशोदा, ठीक है, यशोदा था इनकी वाइफ का नाम। और ये कुंडिन्य गोत्र की बताई जाती हैं। अच्छा, महावीर की डॉटर का नाम था अनोजा या प्रियदर्शना। इनका, इनके जो दामाद थे उनका नाम था जमाली। अटेनमेंट ऑफ नॉलेज इनको कैवल्य कहाँ पे हुआ? तो कैवल्य या अटेनमेंट ऑफ नॉलेज हुआ नियर जम्भिक ग्राम, जो रिजुपालिका नदी के किनारे है। कहाँ पर है? रिजुपालिका नदी। नदी का नाम याद रखेंगे, रिजुपालिका नदी। और कौन से पेड़ के नीचे? तो साल के पेड़ के नीचे। इन्होंने नॉलेज अटेन करने के बाद महावीर कहलाए और इनका नया नाम केवलिन, अरहात, जिन, निर्ग्रंथ, कुछ भी आप कह सकते हैं, ये इनके मेन नाम हैं। इनका पहला शिष्य जमाली था, ठीक है, इनका पहला शिष्य इनका दामाद था, दामाद था जमाली। और इन्होंने ऐड किया सेलिबेसी इन चातुर्यम। चातुर्यम यहाँ पे दिख रहा है ना आपको, इस जगह देखो इधर बैक करके, ये है चातुर्यम। इसमें इन्होंने एक और वो फाइव वो ऑफ जैना है ना, यानी कि एक पांचवी प्रेरणा ऐड की जिसका नाम था सेलिबेसी, संन्यास। सेलिबेसी का मतलब होता है नॉट संन्यास, सेलिबेसी का मतलब होता है जो लोग कभी शादी नहीं करते, जो लोग कभी आ, मतलब सेक्सुअल लाइफ में नहीं आते, वो सेलिब्रेट कहलाते हैं, ठीक है। तो इन्होंने ऐड किया उस चीज़। इसके अलावा इन्होंने कुछ और दर्शन दिए जिसमें अनेकांतवाद या स्यादवाद उसको कहा जाता है। स्यादवाद का मतलब, अनेकांतवाद का मतलब मैं भी बताता हूँ। और इन्होंने, इन्होंने ये बिलीव करते थे रीबर्थ में और कर्मा में। तो ये अनेकांतवाद और स्यादवाद क्या है कि जैसे मान लो कि कोई कहता है कि दिस इज ट्रुथ, कोई दूसरा कहता है नहीं this is not truth, there are some other truth. तो ये कहते हैं theory of many sidedness. Theory of many sidedness का मतलब एक विषय के अनेकों व्याख्याएं हो सकती हैं, इसीलिए उसे अनेकांतवाद कहा जाता है। और ये बात सही भी है कि समय और कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से ये बात सही है। इनकी डेथ होती है 527 बीसी में और पावापुरी नियर राजगिरी में इनकी डेथ होती है। चलो और कुछ काम की चीज़ें देखते हैं बुद्धिज़्म के बारे में। बुद्धिज़्म बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे एग्ज़ाम यूपी का हो, बिहार का हो या यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का हो, बुद्धिज़्म फेवरेट टॉपिक है, इसको हम अच्छे से समझते हैं। तो सिद्धार्थ के बारे में कुछ बेसिक फैक्ट जान लेते हैं। मम्मी महामाया कोलिया वंश के थे, शुद्धोधन शाक्य वंश के थे। इनका जन्म फाइव पापा है ना 563 बीसी लुम्बिनी में हुआ था, ठीक। और आ, इनका जो पालन पोषण था, इनकी जो ग्रोथ थी वो मासी ने किया, महा गौतमी प्रजापति, वो इनकी मासी थी, उन्होंने किया। और शादी हो गई थी चाइल्डहुड में 16 साल में। पत्नी का नाम था यशोधरा, वाइफ सन राहुल। घर छोड़ा था 29 की एज में। नॉलेज अटेंड की 35 की एज में। और इनके दूसरे नाम जो हैं वो महात्मा बुद्ध या गौतम हैं। जब इन्होंने नॉलेज पाली थी तब से ये महात्मा बुद्ध बुद्ध कहलाए, उसके पहले इनका नाम था सिद्धार्थ। ठीक, धर्म चक्र प्रवर्तना क्या होता है? तो ये फर्स्ट सरमन जो इन्होंने 5 ब्राह्मण को सारनाथ में दिए थे, सारनाथ के ऋषिपट्टन जगह पे, ठीक, और यहाँ से ये महात्मा बुद्ध कहलाए। ठीक, <clears throat> मृगदेव भी इसी जगह को कहते हैं। तो 5 इनके शिष्य थे जिनको इन्होंने जो ज्ञान दिया उसी को फर्स्ट सरमन कहते थे। सबसे पहला जो ज्ञान दिया उसी को फर्स्ट सरमन कहते थे। तो कुछ डोनेशन और उससे संबंधित जो पर्सन है ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होते हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं मैच करने के लिए। और डायरेक्ट बिंबिसार ने वेलुवन बिहार डोनेट किया था, वेलुवन बिहार को डोनेट किया था। कुछ संपत्ति या गांव वगैरह उसमें डोनेट कर दिया जाता है ताकि इस एग्रीकल्चर से जो सेविंग आती है आप उसको यहाँ पे लगा सकते हैं खर्च के लिए। प्रसेनजित ने पबरम पुबरम वाट एवर इसका नाम है, उस बिहार को डोनेट किया था। ठीक, लिच्छवी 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 रूलर्स ने कुट्टाग्रहशाला विद्यालय लगता है, साला मतलब विद्यालय होता था, तो कुट्टाग्रहशाला कुटाग्रहशाला बिहार को, और अनाथ पिंडक अनाथ अनाथ पिंडक ने जेतवन बिहार जेतवन विहार को डोनेट किया था। चलो, ये डोनेशन की गई थी, इनके नाम और रिलेटेड फैक्ट मैच करते समय थोड़ा ध्यान देंगे। So there is a possibility कि आप वहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ठीक कर सकते हैं। कुछ और फैक्ट, फोर नोबल ट्रुथ कौन से हैं आया काम का? तो दुख ग्रीफ, समुदाय source of grief, origin of grief, grief का कारण, सिजेशन निरोधा यानी कि ग्रीफ का अंत किया जा सकता है, और सिजेशन ऑफ ग्रीफ इसको गामिनी प्रतिपदा भी कहा जाता है। तो समझते हैं, दुख है, दुख का कारण है, दुख का उपाय है, और ये जो फोर जो बुद्ध की शिक्षाएं हैं इनके माध्यम से इन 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 दुखों का दुखों का अंत किया जा सकता है। थोड़ा सा यहाँ पे मुझे इस पॉइंट में अभी भी डाउट है, इस पार्ट को आपको मेरे ख्याल से वेरीफाई करना चाहिए।
जो इनकी सबसे ज़्यादा पब्लिसिटी थी वो कोसल, श्रावस्ती में इक्कीस इक्कीस रेनी सीजन के हैबिटेट इन्होंने वहाँ पे स्पेंड किए थे। तो सबसे ज़्यादा समय इन्होंने कोसल में बिताया था, वहाँ पे इनकी सबसे ज़्यादा पब्लिसिटी थी। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। Four sequence of scenes responsible for Buddha accession, मतलब कहने का कि जो वो चार दृश्य हुए थे जिसके कारण बुद्ध ने, बुद्ध इंस्पायर हुए थे कि वो आ, उन्होंने राजवंश छोड़ा और अपना पूरा साम्राज्य छोड़ा और उसके बाद वो चले गए ज्ञान प्राप्त करने। तो उसमें सबसे पहले था कि हाँ, एक एसिटिज्म ओल्ड मैन का, जो ओल्ड मैन खाना नहीं खा रहा था, सिक है, बीमा, दूसरा बीमार पर्सन है, डेड है, मृत्यु है, तो और इसके अलावा एक हैप्पी एसिटिक, तो एक ओल्ड मैन जो एसिटिज्म से शिकार है, दूसरा सिक पर्सन है, तीसरा डेड है। मतलब कुल मिला के भूख, बीमारी, मृत्यु और खुशी, इन सारी चीज़ों ने बुद्ध को अट्रैक्ट किया कि ये ज्ञान प्राप्ति के लिए घर छोड़ें। फर्स्ट ये मिले घर छोड़ने के बाद किससे? अलार कलाम से। अलार कलाम इनके पहले टीचर थे जिन्होंने सांख्य की शिक्षा इनको दी और फिर फिलॉसफी की शिक्षा दी। कहाँ पे? वैशाली में। और राजगृह के पास, ठीक, इनकी मीटिंग होती है रुद्रक रामपुत्र से। इनकी मीटिंग होती है राजगृह के पास रुद्रक रामपुत्र से। तो ये इनकी, इनके दो मेन टीचर हैं, दो गुरु हैं हम कह सकते हैं। महापरिनिर्वाण यानी कि इनकी डेथ हुई 80 साल की उम्र में, 483 बीसी का टाइम था। लास्ट आवर्स ऑफ लाइफ यानी कि जीवन के अंतिम क्षण इन्होंने बिताए रेनी सीजन में, कहाँ पे? वैशाली में। और फिर चुंड में पावा, जो कि जहाँ पे इन्होंने आ, पोरिज, पोरिज खाई थी। देखो ये चुंड क्या था, ये बेसिकली सुअर के मांस का बना हुआ था और वहीं पे इनकी तबीयत खराब हो गई थी। और इन्होंने लास्ट सरमन जो दिया वो सुहाद कुशीनगर में दिया, ठीक है, सुहाद, सुहाद को कुशीनगर में दिया लास्ट सरमन। अच्छा, नॉलेज प्राप्त करने के लिए पैंतीस साल के, पैंतीस साल में इनको नॉलेज प्राप्त हुई। वो समय कौन सा था? रात्रि था, वैशाख फुल मून डे था जब इनको नॉलेज प्राप्त होती। कहाँ पे? बोधि ट्री के पास, फिग ट्री या बोधि ट्री, ठीक, पीपल का पौधा, पीपल का पौधा। एट फोल्ड, एट फोल्ड पाथ, इसे याद कर लो, ये इंपॉर्टेंट है। तो देखो, राइट इनसाइट यानी कि प्रज्ञा, मोरालिटी राइट शिला, मेडिटेशन समाधि। तो प्रज्ञा शिला, प्रज्ञा सील, सील है, शिला नहीं, सील और समाधि, ये तीन चीज़ें हमको ध्यान रखनी बुद्ध के उसमें। तो प्रज्ञा के अंतर्गत क्या क्या बुद्ध ने बताया है? Right view, right resolve, right conduct, right livelihood, right mindfulness, right samadhi, ठीक। इसके अलावा राइट व्यू, राइट रिजॉल्व के साथ तीसरा है इसमें राइट स्पीच, एक दो तीन, यानी कि सम्यक दृष्टि, और ये राइट स्पीच, सम्यक वाणी, सम्यक रिजॉल्व, यानी कि जो आपका आ, हाँ राइट कंडक्ट, सम्यक आचरण, राइट लाइवलीहुड, सम्यक तरीके से जीवन यापन के खर्च करो, जीवन यापन के संसाधन जुटाओ, राइट एफर्ट, आपके जो कार्य होने चाहिए वो भी सम्यक तरीके से होने चाहिए, राइट माइंडफुलनेस थिंकिंग को लेकर है, और समाधि, समाधि मतलब बाद में फिट हो जाना, निपट जाना, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें सम्यक तरीके से होनी चाहिए, संतुलित तरीके से होनी चाहिए। एग्जाम के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, तो followers of Buddhism were divided into monks, nuns and worshippers. यानी कि जो बुद्ध के फॉलोअर्स थे उनमें मंक्स थे, नन थी जो महिलाएं आश्रम में विहार में रहा करती थी वो, और वर्शिपर्स जो केवल बुद्ध की पूजा करते हैं, ठीक। इनको लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है, किसको? गौतम बुद्ध को। और author of poetry book light of Asia Buddha की जीवन पर आधारित है, जिसको एडविन अर्नोल्ड ने लिखा। लिटरल मीनिंग ऑफ हीनयाना होता है डेफिशिएंट व्हीकल। देखो यहाँ पे बुद्ध की पूजा करने में एक छोटा व्हीकल होता है, ठीक, एक बड़ा, तो हीनयान छोटे व्हीकल की वर्शिप करते थे, यानी कि इनके जो प्रतीक थे सीमित थे, और हीनयान बुद्ध के जो उन उन्हीं प्रतीकों के आधार पर पूजा करते थे। और जो लार्जर ग्रेट व्हीकल जिसको बोला जाता है, यानी कि बड़े प्रतीक, मूर्ति इत्यादि, ये सब महायान के लक्षण हैं। इसके अलावा Buddha used to say about his sect, वो अपने सेक्ट के बारे में क्या बोलते थे? मिडल पाथ या मध्यम, मध्यमा प्रतिपदा, मध्यम मार्ग का पालन करने की प्रेरणा देते हैं। इंसिडेंट इनकी लाइफ के बर्थ दिखाता है, लोटस या बुल बर्थ का प्रतीक है और घर छोड़ने का प्रतीक है घोड़ा, नॉलेज का प्रतीक है पीपल या बोधि ट्री, निर्वाण का प्रतीक है फुटप्रिंट, इनके पैरों के निशान, और स्तूपा प्रतीक होता है डेथ का, ठीक है। इनकी त्रिरत्ना होता है बुद्धम, धम्मम और संघम, बुद्ध, धम्म, संघ, तीन, ठीक है। त्रिपिटका बुद्ध के जो पाली में हैं वो हैं विनय पिटक और सुत्त पिटक, ये दो पहले हैं, जिसमें कि विनय पिटक है रूल्स ऑफ संघा, सुत्त पिटक है बुद्धा की टीचिंग्स, और ये बाद में अभिधम्मा पिटक जुड़ा है जो कि फिलोसॉफिकल थियरीज के बारे में है, ठीक। एजुकेशन सेंटर जो बुद्धिज्म से रिलेटेड है, कुमार गुप्त ने बनवाया नालंदा, वल्लभी गुजरात में है, विक्रमशिला धर्मपाल ने बनवाया, ठीक। चैत्या विहारा और स्तूपा, स्तूपा होता है वो स्थान जहाँ पे इनकी बोन्स रखी गई थी बुद्ध की, ठीक है। और places of residence of monks, monks जहाँ रहते हैं उसे विहार बोलते हैं। और Burial tomb for keeping the mortal remains of great man, उसे चैत्या बोलते हैं। कुल मिला के यह है कि चैत्या वो स्थान है जहाँ पर वो प्रेयर करते हैं, ठीक, और इस आधार पर प्रेयर करते हैं कि वहाँ पे जो बुद्ध का कोई ना कोई रिमेन्स है, ग्रेट मैन यहाँ पे बुद्ध को कहा गया है, तो उनके कुछ रिमेन्स हैं वहाँ पे, तो उस हिसाब से उस टॉम की पूजा होती है बेसिकली। कुल मिला के वो प्रेयर हॉल था चैत्या, ठीक। और जब बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, कितनी काउंसिल हुई थी? चार काउंसिल हुई थी। तो पहले कहाँ पे हुई थी? चार सौ तिरासी बीसी में बुद्ध की मृत्यु के करीब सौ साल बाद राजगृह में सप्तपर्णी केव में हुई थी, जिसके हेड थे, प्रेसिडेंट थे महाकश्यप, महाकश्यप प्रेसिडेंट थे, और उस समय रूलर था इन वहाँ का अजातशत्रु। द्वितीय काउंसिल हुई 383 में, यानी कि बुद्ध की मृत्यु के करीब 200 साल बाद, ये वैशाली में होती है और बालूकरम विहार में। इसके प्रेसिडेंट होते हैं सबकामी और आ, सबकामी या सर्वकमानी भी कहीं कहीं लिखा मिलता है, और उसमें रूलर होता है काल अशोका, इसको भी याद रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सेकंड में मोगलीपुत्र टिस इसके प्रेसिडेंट होते हैं, अशोका के टाइम में होती है, और 273 बीसी में पाटलिपुत्र में होती है। एंड फोर्थ कनिष्क के टाइम में होती है अश्वघोष, अश्वघोष इसके प्रेसिडेंट होते हैं, सॉरी वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, और प्रेसिडेंट होते हैं वासुमित्र। कुंडलवन कश्मीर में हुआ था फर्स्ट फर्स्ट सेंचुरी एडी में, ठीक, फर्स्ट सेंचुरी एडी में चौथी बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी। एग्जाम के लिए कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट, तो बुद्धिज्म में डिवीजन कब हुआ? तो महासंघिक और सर्वस्तिनवाद, जो कि in favour of leader Mahakashyap में थे, तो वो महासांघिक या सर्वस्तिनवाद पहली ब्रांच बनी, और जो महाकश्यप के समर्थक थे, ठीक। तो अब महाकश्यप के समर्थक कहाँ पे होंगे, ये ध्यान दो, पहली काउंसिल में, ठीक है। तो ये विभाजन होता है पहली काउंसिल में बुद्धिज्म में, ठीक। महाकश्यप के समर्थकों ने सर्वस्तिनवाद शुरू किया, और दूसरे थे स्थाविर या थेरावादी, जो चेंज के खिलाफ था, और इनके लीडर थे महा महाकचयन महाकंचयन महाकचयन महाकंचय महाकंचय हाँ महाकंचय महाकंचयन महाकंचयन, ठीक। महाकंचयन जो है स्थाविरवाद या थेरावाद के हैं, ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट नहीं है क्या? थोड़ा सा इसको ध्यान देंगे तो काम काम आएगा।
ठीक, इसके अलावा इनसे अदर रिलेटेड फैक्ट है तो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल में ये हीनयान और महायान में विभाजित हुआ बुद्धिज़्म। नागार्जुन शून्यवाद के संस्थापक हैं, ओरिजिनेटर हैं, और फाउंडर ऑफ विज्ञानवाद या योगिज्म सेक्ट कौन थे? मैत्रेयनाथ। इसको याद कर लो, नया फैक्ट है। फ्यूचर बुद्धा कहा जाता है मैत्रेय को, ये UPSC में पूछा गया था। और ये प्रिंसिपल पता नहीं क्या लिखा है, ये भाषा तो मेरी देखो समझ के बाहर है। इन्होंने त्रुटियां काफ़ी, मतलब कई जगह छोटी छोटी त्रुटियां की हैं, वैसे कोई त्रुटियां नहीं होनी चाहिए थी। क्षणिकवाद प्रिंसिपल किसका है? बुद्ध का। क्षणिकवाद, यहाँ पे इनको मैं बेकार में दोष दे रहा हूँ, सारा दोष तो यहाँ मेरा है। क्षणिकवाद किसका है? बुद्ध का। बुद्ध का दर्शन क्षणिकवाद कहलाता है। अच्छा, दूसरा एक और इसमें रिलीजियस डेवलपमेंट है शैविज्म। तो शैविज्म में ओल्डेस्ट रिलीजन है, शिव इसके सेंटर ऑफ वर्शिप में आते हैं। अनदर नेम ऑफ शिवा ऋग्वेद में रुद्रा था, ऋग्वेद में शिव का दूसरा नाम रुद्रा था। शिवा, वृषभा, त्रिशूल, ऑन क्वाइन, ये अपने इनके कुछ हैं। खैर, उदयगिरी केव में इनके बारे में creating Shiva cave build by commander of Chandragupta to Veersena on Udayagiri hills. Shiva को रिलेटेड ये काम का फैक्ट है आपके। इसके अलावा भागवत धर्म, एक मिनट शिवा टेम्पल और थोड़ा सा देख लेते हैं। तो शिवा टेम्पल में कंदरिया महादेव का टेम्पल है, खजुराहो में शिव का है, चंदेल राजाओं द्वारा बनवाया गया था। कैलाशनाथ टेम्पल एलो, एलोरा का है, जिसको राष्ट्रकूट राजाओं ने बनाया था। ये भी शिव शैविज्म से है। शैव सेक्ट के बारे में थोड़ी सी और बात करते हैं। तो शैव के सेक्ट शैव हैं, पशुपत, कपालिक, कालमुख। पशुपत के फाउंडर हैं लकुलिशा। लकुलिशा अवतार ऑफ शिवा पे बिलीव करते हैं और ये फॉलोअर्स ऑफ सेक्ट जो हैं वो अवतार ऑफ शिव मानते हैं। क्या, एक सेकंड, या तो ये शिव के पशुपत को शिव का अवतार मानते हैं, ठीक है। और इस सेक्ट के जो बिलीवर हैं वो पशुपत को शिव का अवतार मानते हैं, जिसके फाउंडर हैं लकुलिशा, ठीक। कपालिक ये भैरव शिवा, इन, ये इनकारनेशन ऑफ भैरव शिवा है। इसके फॉलोअर सूरा इंटेक में बिलीव करते हैं, मीट खाते हैं, फीडर्स हैं और इसके अलावा ह्यूमन स्कल को हेड पे लेके चलते हैं वो कपालिक हैं, ठीक। और कालमुख जो है वो एक्सट्रीमिस्ट होते हैं। ये शिव के बेसिकली अपने आप में शैव धर्म के जो सेक्ट हैं वो ये हो गए। थोड़ा सा इसी तरह से हम वैष्णव धर्म के बारे में देख लेते हैं, भागवत धर्म के बारे में। तो वृष्णि डायनास्टिक, वृष्णि डायनास्टिक कृष्णा जो हैं वो इसके ओरिजिनेटर हैं। भागवत रिलीजन और वर्शिप में वसुदेव, वसुदेव मेंशन है किसके द्वारा? पाणिनि के द्वारा। First available stone monument related to Bhagavat religion वो कौन सा है? तो विदेह बेसनगर गरुड़ कॉलम जो है वो है हेलियोडोरस का, ठीक, हेलियोडोरस का है जो कि वसुदेव को डेडिकेटेड है। And first depiction of Bhagavata, Bhagavat धर्म का भी इसी पे बेसनगर और विदिशा में भी में ही जो है इसका फर्स्ट डिपिक्शन भी है। मोरल इसका इस सॉरी इसके इसमें पंचवीर कौन कौन से होते हैं? तो मोरा, मथुरा और स्टोन इंस्क्रिप्शन दो तरह से हैं। तो हाँ, तो इसके पंचवीर कौन कौन से हैं? संकर्षण, वसुदेव, प्रद्युम्न, श्याम और अनिरुद्ध, ये पांच इसके पंचवीर कहलाते हैं। ठीक, गुप्त राजाओं में वैष्णव सेक्ट को फॉलो किया गया। इसके अलावा गरुण जो इंसिग्निया होता था, इंसिग्निया मतलब प्रतीक, वो गुप्त रूल राजाओं का था। इसके अलावा और इससे जो संदर्भित है चतुर्व्यूह, वो कैसे हैं? तो उसमें जो संकर्षण यानी कि बलराम के उपासक हैं, प्रद्युम्न के उपासक हैं, अनिरुद्ध के उपासक हैं और वसुदेव के उपासक हैं। तो बलराम के उपासक जो हैं, तो बलराम कौन है? बलराम या संकर्षण वो वसुदेव और रोहिणी के पुत्र हैं। जबकि जो प्रद्युम्न है वो, वो कृष्णा और रुक्मणी के बेटे हैं। अनिरुद्ध जो है वो प्रद्युम्न, प्रद्युम्न के बेटे हैं और कुछ वसुदेव के उपासक हैं। तो इस तरह से ये चतुर्व्यूह बने हैं, ठीक है। इसके अलावा जो अलवार संत हैं वो प्रोपोगेटर ऑफ वैष्णविज्म हैं। कहाँ पे? साउथ इंडिया में। अंडल अकेली साध्वी है जो अलवार संत संतों में होती थी साथ में। अब कुछ सिक्स सेंचुरी बीसी का इतिहास हमको समझना होगा। तो इसमें जो सोर्सेज हैं सिक्स सेंचुरी बीसी के वो हैं बुद्धिस्ट टेक्स्ट जिसको अंगुत्तर निकाय कहा जाता है, जैन ग्रंथ जिनको कि भगवत सूत्र हो गए, पाणिनि की अष्टाध्यायी है और महापरिनिर्वाण सूत्र है जिससे कि हमें सिक्स सेंचुरी बीसी का इतिहास पता चलता है। तो जो मेन मेन रिपब्लिक थे, तो कौन कौन से रिपब्लिक थे, कैसे आप एलिमिनेट कर पाओगे, ये याद रखना है।
शाक्या, बुली, कलम, कोली और मल्ल। मल्ल की राजधानी थी पावा, कोली की थी रंगम और कलम की थी, अ, कासपुत, बुली की थी अलकपा और कपिल वस्तु, ये शाक्यों की राजधानी थी। ठीक, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। तो largest and most powerful, powerful republic था Vaishali. According to Purana, first dynasty to rule in the Magadh was Brihadratha. Brihadratha, पुराणों के हिसाब से बृहद्रथ जो है पहला रूलर था मगध का। और बुद्धिस्ट टेक्स्ट ये मानते हैं कि first majestic ruler of Magadh was Bimbisara. इतिहास इस पे भरोसा करता है, पुराणों पर नहीं। मोस्ट पावरफुल रूलर का काशी का कौन सा था? तो ब्रह्मदत्त था। इसके अलावा the capital of Kosal kingdom of Ramayana was Ayodhya. City layout in ancient Shravasti, क्या शेप था उसका? क्रिसेंट शेप था श्रावस्ती का। महाजनपद विथ टू कैपिटल्स, किन किन महाजनपदों में टू कैपिटल्स हैं ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो कोसल में श्रावस्ती और साकेत था, तो श्रावस्ती नदन पार्ट की राजधानी थी और सदन पार्ट की राजधानी थी साकेत। मल्ला की पावा और कुशीनगर थी, ये दोनों कैपिटल थी। पांचाल की अहिछत्र जो कि नदन पांचाल की कैपिटल थी और, अ, काम्पिल्य जो है वो सदन पार्ट की कैपिटल थी। ठीक है, अवंती की उज्जैनी और माहिष्मती दो कैपिटल थी। उज्जैनी नदन पार्ट की थी और सदन पार्ट की थी माहिष्मती। ये हमको याद रखना चाहिए, इस तरह की सूचना और जल्दी से कहीं मिलती नहीं है। कुछ कॉइन्स के बारे में देख, देखते हैं। तो कॉइन्स के अध्ययन को कहते हैं न्यूमिस्मेटिक। ओल्डेस्ट कॉइन इंडिया जो में पाए गए हैं वो सिक्स सेंचुरी बीसी के हैं। और इसके अलावा, अ, हैमर्ड कॉइन्स होते थे ये, जिनको पंचमार्क कॉइन कहते हैं, मतलब, मतलब कि हथौड़े से ठोक ठोक के बनाए गए थे, सिल्वर के बने होते थे और इसमें स्टाम्प होता था राजा का, मतलब राजाओं की जो स्टाम्प है उनको उसमें चिपका दिया जाता था बस। मगध एम्पायर, तो ये सब कहानी खैर उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Haryanka marriage bar not so important, इसको हम इग्नोर कर सकते हैं आसानी से। Shishunaga dynasty, victory of Avanti, ये सब नहीं पूछा जाता है। नंदा डायनास्टी नहीं। हाँ, ये कुछ टाइटल्स देख लेते हैं। एक रात का मतलब होता है जो इनके, इनके गवर्नेंस के, अ, वो हैं, वो इस्टेब्लिशमेंट ऑफ गवर्नेंस, इसका टाइटल एक रात होता था। कलिंगा विजय जो सोर्स है वो खारवेल का हाथी गुम्फा से मिलता है और इस, इसमें पाणिनि को फ्रेंड बताया गया है। इसके अलावा धनानंद कहानी हमको ज़्यादा यहाँ जानने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, घनानंद के बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए कि ये जैन आमात्य संकताल और स्थूलभद्र, ये इसके समय थे। किसके? घनानंद के समय में। फाइन। और इसमें हमें क्या दे-, देखना है? हाँ, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे और हम देख लेंगे कि न्यू स्क्रिप्ट जो कि नॉर्थ वेस्ट टेरिटरी पे पाई गई, ये रिजल्ट था अपने आप में पर्शियन कॉन्टैक्ट का, तो उसे बोलते हैं खरी-, खरोष्ठी स्क्रिप्ट। इसके अलावा जो अच्छा ग्रीक, थोड़ा एलियन इन्वेजन से जोड़ लेते हैं। इन्वेजन दो तरह के हुए, ईरानियन और ग्रीक, जिसमें कि अब बेहस्तून इंस्क्रिप्शन बताता है कि 23 प्रोविंस ऑफ डेरियस वन, जो कि ईरानियन या पर्शियन अटैक के के बाद बना हुआ था, वो अपने आप में, अ, डिटेल्स ऑफ हीलियोडोरस में भी, हीलियोडोटस में, हेरोडोटस में भी मिलता है। इंदिरा दारा, ये ट्वेंटियथ प्रोविंस इस दारा के अंदर में थी। ट्वेंटी प्रोविंस है ना, ट्वेंटी प्रोविंस इस एम्पायर में इंडिया में दारा के अंदर में थे, जो कि पर्शियन अटैक का आउटपुट था। कुछ हाँ, यहाँ पे हम फैक्ट देख रहे थे कि जो एंटियोकस था, सॉरी सॉरी फिजिशियन ऑफ अंतरजराक्सिस था वो टेरियस था। फिजिशियन ऑफ अंतरजराक्सिस था वो टेरियस था। Son of Macedonian king Philip two Alexander, जिसको आप सिकंदर भी कहते हैं, वो मैसिडोनियन किंग फिलिप टू का बेटा था। अस्वाक की जो कैपिटल थी वो मसक थी। Capital of republic of Ashvaka क्या थी? मसक। और पुरु का स्टेट कौन सा, कहाँ से कहाँ तक था? झेलम से चिनाब के बीच में पुरु का स्टेट था। इसके अलावा पौरस जो सिकंदर से डिफीट हुआ था बैंक ऑफ रिवर झेलम पे। सिकंदर के बारे में तो सिकंदर नॉट, इनमें से कुछ भी काम का नहीं है। मौर्यन डायनेस्टी पे आ गए हम। <clears throat> हाँ, मौर्यन डायनेस्टी के बारे में बात करेंगे तो जो मौर्यन डायनेस्टी के सोर्सेज हैं बेसिकली वो उन पे फोकस करेंगे। उससे पहले पहली बार भारत पॉलिटिकली यूनाइट हुआ, पहली बार अंदर अंडर मौर्यन रूलर्स, जिसमें कुछ जो मुद्रा राक्षस है विशाख दत्त के, वो ये बताते हैं कि ये जो मौर्य थे ये वृसल या कुलहीन थे, वृसल या कुलहीन थे, ठीक। और इनको बताता है नंदराज के बेटे थे, नंदराज के बच्चे थे। तो रिलेटेड टू ये royalty, related to royalty as per Buddhist text.
महाबोधि, महाबोधि वंश, महाबोधि वंश में ये बताता है कि ये रिलेटेड टू रॉयल्टी की जो मतलब ये मौर्यों की जो रॉयल्टी की अपने आप में उनकी उन, उनकी उनकी ओरिजिन है, यानी कि वो किस तरह से रॉयल्स थे या नहीं हैं, तो वो रॉयल बताता है महाबोधि वंश में। और इसके अलावा कथा सरित सागर में जो बृहत कथा मंजरी और कथा सरित सागर में शूद्र ओरिजिन का बताया जाता है इनको। तो महाबोधि वंश में बताया गया कि ये लोग रॉयल हैं, मुद्रा राक्षस में बताया गया कि ये लोग कुलहीन हैं या वृषल हैं, और बृहत कथा मंजरी तथा कथा सरित सागर में इनको शूद्र लीनिएज का बताया गया है। इसके अलावा परिशिष्ट पर्वन में जो कि हेमेंद्र की थी, उसमें बताया गया कि son of the daughter of head of peacock feeders village, तो मतलब पीकॉक फीडर्स विलेज के ये बच्चे थे, मतलब इनकी जो माँ है son of daughter of head of peacock feeder, peacock feeders village, यानी कि पीकॉक फीडर्स विलेज के जो हेड थे, हेड थे ये उनके डॉटर की बेटे थे, उनके डॉटर के बेटे थे, ठीक है। इस तरह से इनके ओरिजिन के बारे में बताता है। अच्छा, जो फॉरेन सोर्स हैं उनमें विलियम जोन्स इनको सैंडोक्रोटस कहता है, चंद्रगुप्त मौर्य को। इसके अलावा एरियन और प्लूटार्क एंड्रोकोटस कहते हैं इनको, किसको? चंद्रगुप्त मौर्य को। जस्टिन ने इनके अकाउंट की डिटेल दिया, यानी कि इनके बारे में कुछ बात करी, उसने भी इनको सैंड्रोकोटस लिखा। एंड अलेक्जेंडर की मीटिंग का जिक्र भी बताता है, कौन? जस्टिन, ठीक। और कुछ यहाँ पे काम की चीज़ें हमारी, हाँ, इनका जो एम्पायर है वो बे ऑफ बंगाल, हिंदुकुश और हिमालयाज और मैसूर, यहाँ तक फैला हुआ था, ठीक है। एक्सपेंशन ऑफ द एम्पायर, बल्कि देखो ये ना, ये ना गुजरात तक होना चाहिए, बिकॉज, बिकॉज गुजरात के पोर्ट ये लोग कंट्रोल करते थे वेस्ट में, गुजरात तक, ठीक है। हिंदू कुश तो नॉर्थ में है, ये गलत जानकारी है, ठीक है। Expansion bigger than British India, जो ब्रिटिश इंडिया का एम्पायर है उससे भी बड़ा ये इनका एम्पायर था। कुछ और, बिंदुसार का अमित्रघात कहते हैं, ठीक है, अमित्रोकैट्स या अमित्रघात कहते हैं। और जैन टेक्स्ट इनको सिंहसेना का नाम देते हैं। अशोका, इसने अशो, अपने बेटे अशोका को भेजा था तक्षशिला, ठीक, विद्रोहों को कुचलने के लिए। ये प्रूफ हमें कहाँ पे मिलता है? तो दिव्यवादन पे मिलता है। दिव्यवादन जो बुद्धिस्ट ग्रंथ हैं उन पे मिलता है। अकॉर्डिंग टू स्ट्रेबो, जो कि सीरियन किंग था, तो वो एंटियोकस वो था एम्बेसडर ऑफ डायमेकस। डायमेकस का जो एम्बेसडर था, स्ट्रैबो जो सीरियन रूलर एंटियोकस के बारे में बताता है कि डायमेकस नाम का अम्बासडर उसने बिंदुसार की कोर्ट में भेजा था और इजिप्शियन किंग टॉलमी टू उसने डायनोसियस डायनोसियस को भेजा था बिंदुसार के दरबार में। ये कन, कौन कंफर्म करता है? प्लीनी कंफर्म करता है। Three demand from Syrian ruler Antiochus. Antiochus ने जो थ्री डिमांड सीरियन रूलर से की गई थी वो है sweet alcohol, dried figs and philosopher. तो इस तरह की तीन डिमांड सीरियन रूलर से की गई थी। तो ये हो गया। And fact about emperor Ashoka. तो according to Buddhist evidence Ashoka was provincial governor of, किस प्रोविंस का गवर्नर था? तो अवंती, जिसकी कैपिटल उज्जैनी थी, इसका जो है वो गवर्नर था। इसके अलावा इसने धम्मा का विस्तार किसने किया? अशोका ने। अशोका बिकम द किंग 273 में और कोरोनेशन हुआ 269 में। पुरानाज में इसको अशोकवर्धन कहा गया है। Third council, third Buddhist council हुई अशोका के टाइम में। एंड, uh, इसने जो है इनिशिएट किया बुद्धिज़्म को। ये कंफर्म कहाँ पे किया जाता है? दीपवंश और महावंश में, कि अशोका ने बुद्ध धर्म को स्वीकार किया। ठीक है, इसका कंफर्मेशन कहाँ पे मिलता है? दीपवंश और महावंश में। ये अपने आप में इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इसके अलावा Ashoka's initiation to Buddhism by Upagupta. Upagupta नाम का जो बुद्धिस्ट मंक था उसने अशोका को बुद्ध धर्म का वंचन, बुद्ध धर्म का ज्ञान दिया या कह लो या इंस्पायर किया। ये प्रूफ हमें कहाँ पे मिलता है? दिव्यवादन में। अशोका, दशरथा, ये दोनों बुद्धिज्म के फॉलोअर थे। दशरथ जो है वो
सो एम्परर अशोका के आगे का फैक्ट हम लोग यहाँ से कल करेंगे नेक्स्ट सेशन में। अभी के लिए बस इतना ही। Thank you.